Good evening everyone and welcome back to my online classes NCC Patna. BPSC teacher अभ्यर्थी जितने भी हैं उन सभी छात्रों का फिर से इस चैनल पर स्वागत है। आप लोगों का आज ये चौथा टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन आंसर होना है। इससे पहले आपको तीन टेस्ट सीरीज का हम क्वेश्चन आंसर कर चुके हैं, आज चौथा का हम लोग प्रैक्टिस करने वाले हैं। साथ ही साथ आप लोगों को हम यह सूचना देते हैं कि जल्द ही आप लोगों के लिए हम ऑफलाइन बैच भी लाएंगे पटना में। तो जो भी बच्चे ऑफलाइन जुड़ना चाहेंगे मैथमेटिक्स के लिए वो जुड़ सकते हैं। उसके लिए आप ये नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, यहाँ है। जो भी छात्र इसे देखेंगे अपने अन्य साथियों के साथ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ आप शेयर करें, जिससे रिच बढ़े इसका और हमारा मोटिवेशन बढ़े। हम और ज़्यादा प्रेरित होकर के आपके लिए बेहतर से बेहतर सेट लाने का, साथ ही साथ उसका सॉल्यूशन लाने का, कॉन्सेप्ट लाने का प्रयास करते रहें। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हुए डायरेक्ट आपको हम क्वेश्चन पे आ रहे हैं। क्वेश्चन आपके सामने है और इसका हमें जवाब ढूंढना है। जैसा कि आप पहला पहला क्वेश्चन देख रहे हैं, ये आपका बाइनोमियल का प्रॉब्लम है। तो बाइनोमियल के जनरल टर्म से रिलेटेड ये थ्योरी पर क्वेश्चन है। आपको बस ये देखना है कि इसका जनरल टर्म का फॉर्मूला क्या होता है। ये देखिए a plus x to the power n है, तो आपको इसमें जनरल टर्म किसको कहा जाता है, तो r plus वनथ टर्म को, है ना। तो r plus first term जो है उसको जनरल टर्म कहेंगे और इसका फॉर्मूला होता है N C R a to the power n minus r और x to the power r, ये होता है। देख लीजिए जनरल टर्म। बस इस फॉर्मूला का यूज करके x to the power सत्रह का गुणांक निकालना है, कोएफिशिएंट निकालना है, तो कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले n के जगह, जगह पर देखिए नाइन है, c लिख दीजिए, r लिख दीजिए। A के जगह आपको थ्री एक्स है तो थ्री एक्स लिख दीजिए और दोनों का डिफरेंस नाइन माइनस are लिख दीजिए। और फिर यहां पर आपको minus x cube by six है और इस पर पावर are लिख दीजिए। तो x to the power सत्रह बोला है, तो सबसे पहले आप x वाले का कैलकुलेशन करिए। किसका? x वाले का। तो x पर पावर यहां कितना आएगा बंधु, नाइन माइनस are, और यहां कितना आएगा थ्री are, तो nine minus r plus three r, ये पावर का सम हो गया और यह पावर सत्रह के बराबर होना चाहिए। तो चलिए सत्रह लिख दिए। अब यहां से देखिए ये टू are बचेगा और सत्रह नौ उधर जाके घट गया तो आर हो गया, तो आर कितना निकल गया आठ, सॉरी चार, है ना। अब ये आर का वैल्यू इसमें आके रख दीजिए और x को छोड़ के कैलकुलेशन करिए, x का कैलकुलेशन नहीं करना है अब, केवल नंबर का। तो चलिए नाइन सी फोर लिखेंगे आप, सबसे पहले इसे क्या लिखेंगे नाइन सी फोर, फिर क्या लिखेंगे थ्री टू the power nine में से फोर गया तो फाइव, और फिर यहां देखिए माइनस वन बाई सिक्स पर पावर आर है तो फोर डाल दिए। अब इसका कैलकुलेशन कर दीजिए, नंबर आ जाएगा। नौ गुने आठ गुने सात गुने छः, नीचे चौबीस, तीन पर पावर पाँच, दो सौ तैतालीस, छः पर पावर चार, कितना हो जाएगा बारह सौ छियानवे। बस इसको कैंसिल कर दीजिए, जितना कटता है काट दीजिए। आठ तिया चौबह चौबीस, तीन से इसको काट दिए, दो बार में कट गया आपको। फिर यहां देखिए और क्या क्या कट जाएगा, नीचे आपको और कट जाएगा। दो सौ तैतालीस को कितना से मल्टीप्लाई कर दें, या मानिए और काटिए नहीं, हाँ नौ से काट दीजिए। हाँ नौ से कितना कट गया, नौ का ही नौ हो गया, उनचालीस, नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस कट गया नौ से। अब देखिए यहां ये आपको दो से कट जाएगा कितना बार में, बहत्तर बार में। अब यहां नौ से इसको भी काट दीजिए, नौ अठे बहत्तर और नौ दूनी अठारह, नौ सत्ते तिरसठ, ये हो गया। तो नीचे में आठ बच रहा है और एक ही ऑप्शन में है, तो यहां पहला नंबर आपको क्लिक हो गया, फर्स्ट नंबर आपका जवाब हो गया। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं, ध्यान दीजिए। नेक्स्ट अगला, ये जो आप देख रहे हैं ए दे दिया, ए इनवर्स दे दिया और एक्स का मान पूछ दिया, एक्स का मान पूछ दिया। तो देखिए ए इंटू ए इनवर्स जो होता है वो आई के बराबर होता है। इसी प्रॉपर्टी का फायदा उठा के तुरंत से बना लेना है। क्या करेंगे, पहला रो को इसके पहले कॉलम के साथ गुना करेंगे, टू एक्स और जीरो को वन माइनस वन से करने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आई का पहला एलिमेंट वन होता है तो लिख देंगे एक्स बराबर वन बाय टू, कहीं दिया है ए बी ऑप्शन हो गया। देख रहे हैं तुरंत बन रहा है A into A inverse equal to I, बस इसी का बेनिफिट उठाना था, बस बन गया। अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। कोण ए तीसरे चतुर्थांश में है और यह समीकरण इसको सॉल्व मतलब संतुष्ट करता है, तो कोण ए की माप क्या है? तो जब संतुष्ट करता है तो हमको बस ये देखना है कि इसमें से कौन ऑप्शन यहां डालने के बाद आरएचएस के बराबर हो जाएगा, बस इतना ही तो करना है। पूरा जनरल इक्वेशन सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं, सीधे पुट करेंगे। 225 डिग्री, साइन 225 डिग्री बच्चों जवाब होता है minus one by root two, और अगर कैलकुलेशन करेंगे तो रूट का मामला आ जाएगा, इसलिए इसको सॉल्व करने से कोई फायदा नहीं है। साइन 240, साइन 240 जो होता है वो minus root three by two होता है। अगर इसको हम डालें यहां तो देखिए ये चार हो गया, अब minus root three by two, cos दो सौ चालीस होता है आपको minus one by two, minus one by two. अब पुट करिए तो ये रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर तीन बाई चार, अब कॉस एक्स प्लस है तो माइनस वन बाई टू। अब थोड़ा इसका कैलकुलेशन कर लीजिए, चार ऐसे ही रखिए, नीचे एलसीएम चार हो गया और तीन घटा दो लिखा गया, बताइए ये एक आ गया ना, तो बी नंबर क्लिक कर दीजिए। सीधे ऐसे बनाना है, मेथड से बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। अगला देखिए, टेन कॉस इनवर्स एक्स है। ऐसा क्वेश्चन अभी तक सेट में कई बार करवा चुके हैं। बाहर में टेन है तो अंदर वाले को भी टेन बना देना है, तो ये टेन हो गया। इसका देखिए टेन इनवर्स लिखिए, जैसे ही कॉस इनवर्स हम देखें तो ये बेस का काम करेगा, इसके नीचे वन छुपा हुआ है वो एच का काम करेगा, तो पी आ जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब बी के जगह पर एक्स लिख देंगे, हो गया पी बाय बी। पहले ये बी था और ये एच था, तो पी निकाल के काम कर दिए एक्स बाय वन को, है ना। तो अब सॉल्व करिए, ये हट गया तो one minus x square by x कहीं दिख रहा है पूरे ऑप्शन में, आप सभी बच्चे देख लीजिए, कहीं भी ऑप्शन में दिख रहा है तो उसको क्लिक कीजिए। तो क्या दिख रहा है आपको? ए नंबर आपको दिख रहा है। क्या दिख रहा है? ए नंबर। ये अगला देखिए, ये जो आपको बनाएंगे आज इसका जो पीडीएफ होगा ये आपको Narayan career classes Telegram group में इसका मिल जाएगा आपको पीडीएफ, तो वहां से आप लोग लेकर के शॉर्टली रिवाइज कर सकते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, पांचवा क्वेश्चन की तरफ। रेखा two x minus three y बराबर पांच पर निम्नलिखित में से कौन सा एक बिंदु वन टू और थ्री फोर से समान दूरी पर है? हम आपको क्वेश्चन समझा देते हैं। Two x minus three y equal to five आपको दे दिया, इस पर कोई एक बिंदु है जिसका दूरी वन टू से और थ्री फोर से बराबर है, मतलब यहां इसका दूरी और ये दूरी दोनों बराबर है। तो चलिए ऑप्शन से ही चेक कर लेते हैं। अगर पहला ऑप्शन सात तीन लेंगे तो सात तीन से इसका दूरी निकालिए, तो सात में से एक गया, छह का स्क्वायर छत्तीस। अगर सात तीन ले लें हम तो डिस्टेंस निकालिए ना, सात एक गया तो छह का स्क्वायर छत्तीस, तीन में दो गया रूट सैंतीस आया, ये रूट सैंतीस आया। अगर इसी सात तीन से इसकी दूरी निकालें तो सात में से तीन गया तो चार का स्क्वायर सोलह, और तीन में से चार गया तो रूट एक हो गया, रूट सत्रह आया, बराबर नहीं हुआ, फेल हो गया। चलिए बी देखते हैं, चार एक, तो जब चार एक इसको माने तो दूरी निकालिए तो इसका चार में से एक गया तो तीन का स्क्वायर रूट नौ हो गया, और एक में से दो गया तो माइनस एक का स्क्वायर प्लस एक रूट दस आया। चलिए फिर इसी से इसका दूरी निकालिए, चार में से तीन गया एक, एक का स्क्वायर एक ही हो गया, एक में से चार माइनस तीन का स्क्वायर नौ तो रूट दस। देखिए दोनों बराबर हो गया तो मार दीजिए क्लिक, जो पूछा काम कंप्लीट हो गया। मेथड से भी बनाया जा सकता है साहब, लेकिन मैं मेथड से नहीं बना रहा हूं, जो यहां बोल रहा है उसका बेनिफिट उठा रहा हूं। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। Zero to pi by two log tan x d x, ये तो हम सीधे सीधी आपको पहले ही बता दिए कि अगर जीरो से pi by two log sine x d x अगर रहेगा, log sine x d x, तो इसका जवाब minus pi by two log two लिखिएगा। फिर आपको अगर जीरो से पाई बाय टू है और log cos x d x है तो इसका भी जवाब आप सीधे minus pi by two log two लिखिएगा। और जब आपको जीरो से pi by two log tan x d x है चाहे कॉस एक्स डी एक्स है तो दोनों का जवाब आप जीरो लिखिएगा, जीरो। तो देखिए कहीं ऑप्शन में दिया तो क्लिक कीजिए ना, हो गया काम खत्म।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। देखिए log x plus one d x किसके बराबर है, तो समझ लीजिए यहां log x का इंटीग्रेशन क्या होता है, पहले ये जानिए। इसका इंटीग्रेशन हो जाता है x log x minus one plus c, ये होता है। तो जैसे ही यहां log x plus one दिया तो जहां जहां x है वहां वहां x plus one लिख देंगे। लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि यह लीनियर है तो यह भी लीनियर है, लेकिन अगर यहां क्वाड्रेटिक दे देगा तो गलत हो जाएगा, तब ऐसा आप नहीं कर सकते। तो यहां x plus one दे दीजिए और इसके अंदर लिख दीजिए log x plus one, x plus one और माइनस वन और प्लस सी, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ये x plus one log x plus one, इसको इससे गुना करिएगा तो minus x minus one plus c, कहीं मैच कर रहा है क्या? ये देखिए बी नंबर को मिलाइए, बी नंबर आपके सामने है, बी नंबर आपके सामने है, बड़ी आसानी से मैच कर रहा है पूरा x plus one log x plus one minus x minus one plus c, clear है। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा कि इंटीग्रेशन के क्वेश्चन में कभी भी कोई कांस्टेंट अकेले नहीं होता है, इनडिफिनिट इंटीग्रेशन में कभी भी कांस्टेंट अकेले नहीं होता। तो ये माइनस वन का रहना सही नहीं है, तो c माइनस वन ये पूरा का पूरा एक अलग कांस्टेंट से k से रिप्लेस किया जा सकता है, सीधे k लिखा रहेगा चाहे केवल c लिखा रहेगा तब भी क्लिक कर सकते हैं आप। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Next dy upon dx equal to दे दिया आपको, dy upon dx equal to x y plus x plus y plus one, इसका सॉल्यूशन करना है। dy upon dx equal to, इसमें x common ले लीजिए तो बचेगा y plus one और ये बचेगा y plus one. तो अब यहां पर देखिए क्या है, ऐसा होने पे आप इसको ऐसा कर लीजिए, इसमें देखिए y plus वन कॉमन आ जाएगा तो dy के नीचे y plus one हो जाएगा और यहां x plus वन के साथ dx हो जाएगा। अब इसका integration log y plus one हो गया और इसका आपको x स्क्वायर बाई टू हो गया, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे और वन का x हो गया प्लस c हो गया। मैच कराइए, कहीं दिया है log y plus one x square by two अब plus x plus c, clear b दिख रहा है, हो गया जवाब आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ। दसवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, dy upon D x करना है, डिफरेंशिएशन करना है, तो बस कुछ नहीं करना है, टू दी पावर x को log टू ऐसे लिख देंगे सीधे सीधे, टू दी पावर y को लिख देंगे क्या, to the power y log two और dy upon D x लिख देंगे, और फिर यहां पर इसके बदले to the power x plus y और log टू लिख देंगे और अंदर में one plus d y upon d x लिख देंगे।
सब में गौर करिए log two log two common है, सब लॉग टू कैंसिल हो गया। अब आप बिना dy upon D x वाला एक साथ कर दीजिए और dy upon D x वाला एक साथ, तो जब इसको लिखिएगा तो ये टू दी पावर वाई और minus two the power x plus y ऐसा लिखा जाएगा। ये इस साइड आ गया और to the power x plus y में से टू दी पावर एक्स घट गया। अब अगले लाइन में अगर आप dy upon D x निकालिए तो इधर टू दी पावर एक्स आपका कॉमन आ जाएगा, यहां ऐसे बचेगा, और यहां to the power y common बच जाएगा तो one minus two the power x बचेगा। तो मैच कराइए कहां मिल रहा है, ये देखिए, ये देखिए to the power y minus one, one minus two the power x, ये कॉमन मिल रहा है सेम सेम, और ये पावर घट जाएगा तो सी आपका जवाब हो गया। क्लियर है, सी बड़ी आसानी से बन रहा है। और भी तरीका है, इसको उठा के इधर ले आइए, एक बार x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन, पार्शियल डिफरेंशिएशन, एक बार y के रिस्पेक्ट में, और दोनों को डिवाइड कर दीजिए, काम हो जाएगा। माइनस लगा दीजिएगा, एक बार में आंसर उससे भी आ जाएगा। ये क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, समीकरण lambda y square one minus lambda square x y minus lambda x square बराबर जीरो से निरूपित रेखाओं के बीच का कोण क्या है। ये आपको पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन से क्वेश्चन है, ठीक है, pair of straight line it means रेखाओं के युग्म से क्वेश्चन है आपको। तो इसमें क्या करना होगा कि जब आपको एक्स स्क्वायर का गुणांक माइनस लैम्डा, वाई स्क्वायर के गुणांक लैम्डा दोनों को जोड़ के जीरो हो जाए तो समझ जाइएगा कि एंगल 90 डिग्री हो जाएगा। इट मीन्स एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के गुणांकों का योगफल यदि जीरो हो जाए तो ये हो जाएगा। रियल में फॉर्मूला ये होता है कि कोई पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का चेहरा अगर ऐसा है two h x y plus b y square equal to zero, तो इसमें टेन थीटा का फॉर्मूला होता है two under root h square minus a b by modulus a plus b. अब देख लीजिए जैसे ही ए प्लस बी जीरो हो जाएगा तो टेन थीटा अनडिफाइंड हो जाएगा और थीटा 90 डिग्री हो जाएगा। तो रियल फॉर्मूला ये होता है, इसी से ये निकलेगा, तो उतना लंबा नहीं सोचना है साहब। एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट को ऐड करना है, अगर वो जीरो के बराबर हो गया तो सीधे 90 डिग्री बोलना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। यदि ए बी सी गुणोत्तर श्रेणी में है, जीपी में है, तो आपको ये कई बार बता चुके हैं कि अगर तीन क्वांटिटी जीपी में है तो तीनों का अगर लॉग ले लीजिएगा तो वो एपी में हो जाएगा, लेकिन अगर वो जीपी का टर्म बेस में चला जाएगा, लॉग के बेस में, तो एचपी हो जाएगा। तो आपको देखिए यहां बेस में है एबीसी, तो सीधे हरात्मक श्रेणी क्लिक कर दीजिए, एक बार में जवाब आपके सामने है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Next question, omega to the power hundred, omega to the power two hundred, omega to the power three hundred किसके बराबर है जहां ओमेगा इकाई का घनमूल है। तो ओमेगा से रिलेटेड कई प्रॉपर्टी होता है बंधु, one plus omega plus omega square zero होता है, ओमेगा क्यू एक होता है। और दूसरी बात, आपको अगर one plus omega to the power r plus omega to the power two r का फॉर्म है तो इसमें भी दो बात है, या तो जीरो होगा या तीन होगा, यह डिपेंड करेगा आर पर। यदि आर आपका जो है, if r is not a multiple of three, अगर आर तीन के टेबल में नहीं आएगा तो जवाब जीरो होगा, और यदि आर आपको तीन के टेबल में आएगा, तीन के टेबल में, तो जवाब तीन होगा। तो चलिए सबसे पहले इसको देखें, तीन सौ तीन सीधे तीन से कट रहा है तो इसका जवाब वन हो गया, बचा ओमेगा पर पावर सौ, ओमेगा पर पावर दो सौ। अब गौर करिए आर के जगह कौन ले लिया, एक सौ। आर के जगह क्या ले लिया, एक सौ, और एक सौ जो है, वन हंड्रेड जो है वो थ्री के टेबल में नहीं आता है, तो थ्री के टेबल में नहीं आता है तो इसका जवाब तो जीरो होगा। इससे तो जीरो कहीं ऑप्शन में दिया नहीं, तो उपयुक्त में से कोई, सॉरी एक से अधिक डी में दे दिया है, ई यहां है, उपयुक्त में से कोई नहीं, थोड़ा ऑर्डर गड़बड़ है। चलिए देखिए अगले देख लेते हैं। ये जो आपके सामने क्वेश्चन है, समीकरण, अवकल समीकरण y minus x d y upon d x a y square plus d y upon d x का हल बताइए, इसमें से कौन होगा। तो डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसको सॉल्व करना है। तो देखिए लिख दीजिए पहले y minus x d y upon d x. सबसे पहले तो ये चेक करिएगा कि क्या ये वेरिएबल सेपरेशन पर फिट बैठेगा या नहीं बैठेगा। तो यहाँ a d y upon d x, d y upon d x वाले को एक तरफ कर लीजिए तो आपको क्या लिखा जाएगा यहाँ y minus a y square, और ये उधर चला गया तो x plus ए हो गया और d y upon d x. देखने वाली बात है कि ये दोनों में x मौजूद है और ये दोनों में y मौजूद है। तो अब हम इसको ऐसा लिख देते हैं, dx के नीचे x plus ए पलट गया और dy के नीचे ये चला गया y minus a y square. तो y कॉमन ले लीजिए तो कितना बचेगा, वन माइनस ए वाई बचेगा, वन माइनस ए वाई। अब इसका इंटीग्रेशन कर देना है, ये तो बड़ी आसानी से हो जाएगा, इसको पार्शियल फ्रैक्शन का फायदा उठाना पड़ेगा या इसको ब्रेक करना पड़ेगा। तो चलिए इसका जवाब log x plus ए हो गया, log x plus ए। इसको अगर देखें हम इसको, तो इसका हम क्या लिख सकते हैं, इंटीग्रेशन ऐसा one by y plus one by one minus a y करते हैं, देखते हैं कि कैलकुलेशन हो के ये यही चीज रह जाता है कि नहीं रह जाता है, ये हमको थोड़ा चेक करना पड़ेगा कि रह जाता है कि नहीं। तो उठा के इसको यहां लाइए, वन माइनस ए वाई लिखिएगा और यहां प्लस ए वाई हो जाएगा। तो एक काम करिए ना, यहां ए लिख दीजिए, ए ऐसे लिख दीजिए। अब देखिए तो ए वाई तो कट जाएगा, तो पूरा वन बाय ये बच जाएगा, तो सही है। अब वन बाय वाई का इंटीग्रेशन तो आप जानते हैं ना क्या होता है, लॉग वाई लिखिएगा, ये फिर plus a log one minus a y लिखिएगा, वन माइनस ए वाई। ओह जगह थोड़ा कम हो जा रहा है ना, तो गड़बड़ हो जा रहा है। A log one minus a y, अब प्लस लॉग में ही कांस्टेंट भी लिख दीजिएगा। तो चलिए ना, कहीं मिल रहा है ऐसा, ए प्लस एक्स भी मिल रहा है, फिर वन माइनस ए वाई भी यहाँ दिखा है, तो चलिए यही टिक मार दीजिए, बाकी कुछ नहीं करना है। जहां दिख जाए वहीं क्लिक करिए ना, काम हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ, सदिश ये और ये से बने हुए त्रिभुज का परिमाप किसके बराबर होगा। सदिश यहां लेकर के दे दिया है आपको, आ, से बने त्रिभुज का परिमाप, तो इसका मतलब सबका मैग्नीट्यूड निकाल निकाल के जोड़ना पड़ेगा। तीनों भुजाओं का सदिश दे दिया है, परिमाप पूछ रहा है, पेरीमीटर पूछ रहा है, तो सबका क्या करना है, सबका हमको लेंथ निकाल के जोड़ देना है। तो इसका लेंथ निकालिए तो कितना हुआ, 25 16 41 9 50, रूट पचास हुआ। इसका निकालिए तो ये भी रूट पचास हुआ, इसका भी रूट पचास हो गया, इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया, समबाहु त्रिभुज। तो भाई इसका पेरीमीटर थ्री इंटू रूट साइड हो गया, ऐसे ये थ्री इंटू साइड। तो अब ये तीन अंदर चला गया तो नौ से गुना होगा, साढ़े चार सौ हो जाएगा। पेरीमीटर होता है ना थ्री ए, इक्विलेटरल ट्रायंगल का पेरीमीटर क्या होता है, थ्री ए, तीन गुने भुजा। अब भुजा कितना निकाले थे तो रूट पचास, तो कर दिए, देखिए ना ए नंबर मिल गया आपको, सामने दिख रहा है रूट फोर्टी फोर, फोर फिफ्टी। अगले क्वेश्चन में आइए, अगले क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है three x square y four plus T two x y d x, तो ये थोड़ा देख करके ऐसा लग रहा है कि ये आपको एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन पर है। एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन, बात समझे कि नहीं, m d x plus n d y equal to zero, ये वाला जो फॉर्म होता है इस पर यह है। तो ये थोड़ा बनाने में लेंथी होगा, इसको हम लोग स्किप करते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। थोड़ा अगर लंबा क्वेश्चन है ये इसलिए छोड़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहां पर y square equal to four x plus five दे दिया, पैराबोला दे दिया है यहां फोर एक्स प्लस फाइव। बोल रहा है कि उस स्पर्श रेखा का समीकरण क्या होगा जो सरल रेखा y equal to two x plus seven के समांतर है। तो देखिए ये एक पैरा, पैराबोला हो गया। मान लीजिए ये एक पॉइंट है x one y one, x point है एक्स वन वाई वन, और यहां पर ये एक आपको टेंजेंट खींचा हुआ है, और ये टेंजेंट जो है इस लाइन के पैरेलल है। क्या दे दिया है, y equal to two x plus seven. तो एक बात बताइए, ये y equal to m x plus c पर है तो इसका स्लोप तो मालूम चल गया m बराबर टू। जब लाइन पैरेलल होता है तो उसका भी स्लोप दो ही होगा, लेकिन टेंजेंट का स्लोप निकालने का क्या तरीका होता है बच्चों, तो जो भी कर्व दिया है उसमें से dy upon D x आप निकाल दीजिए। तो dy upon D x निकालिएगा तो y स्क्वायर का लिखिएगा two y d y upon d x, इसका फोर हो गया। यहां से अगर dy upon D x आप निकालेंगे तो कितना आएगा बोलिए, dy upon D x दो से कट गया, टू बाय वाई आया। ये आपको स्लोप देता है, टू बाय वाई आपको क्या देगा, स्लोप टू बाय वाई। लेकिन ऑलरेडी स्लोप कितना दे दिया है बोलिए, दो।
तो इसका मतलब यह दो के बराबर होगा, तो यहां से दो दो कट जाएगा तो y बराबर एक निकल गया। जब y एक निकल गया तो y तो पैरा यही यही वाला y, y1 कह सकते हैं इसको आप, अगर हम यहां पुट कर दें स्लोप के लिए तो y1 कह सकते हैं। तो y1 अगर आपको एक निकल गया तो y1 इसको सेटिस्फाई करेगा। तो यहां क्या लिखाएगा, एक equal to four x one plus five, तो x1 आपका माइनस एक आ गया। अब एक बात बताइए, x one one y minus one, ये पॉइंट हमारे टेंजेंट को सेटिस्फाइड करना चाहिए, टेंजेंट को सेटिस्फाइड करना चाहिए। चलिए इसको डालते हैं ऑप्शन में, y की जगह डालिए minus one, sorry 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 मैं गलत लिख दिया हूं, ये माइनस वन लिखिए, ये प्लस वन, x का वैल्यू आपको माइनस वन मिला है तो पहले माइनस वन लिखिए बाद में वन, तो माइनस यहां पर आप प्लस वन लिखिए, यहां माइनस टू प्लस थ्री, तीन में से दो गया एक, L H S R H S बराबर हो गया एक, क्लिक कर दीजिए, यही आपका जवाब हो गया। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन के तरफ। मूल बिंदु की समतल, it means plane से, इससे दूरी कितनी है, तो सीधे फॉर्मूला होता है mod d by under root A square plus B square plus C square. यहां मैं थ्योरी लिख देता हूं एक मिनट में, A x plus B y plus C z plus D equal to zero अगर प्लेन है और ये आपका ओरिजिन है, तो यहां से यहां डाला गया लंब जो है उसका ये फॉर्मूला हो गया। तो डी के जगह पर ये सात है, आपको under root A square plus B square plus C square लगा दीजिए, दो का स्क्वायर चार, छह का स्क्वायर छत्तीस, अब माइनस तीन का स्क्वायर नौ, तो भाई ये सात बाई सात आ गया, कट के एक। चेक कर लीजिए आपका ए इक्वल टू वन, ये आपका जवाब, ए सॉरी ए बराबर ए ऑप्शन में वन है, वही आपका जवाब हो गया। नेक्स्ट में आइए, ये देखिए आपका लिमिट है, ऐसा क्वेश्चन आप बहुत कर चुके हैं, तो इसको हवा में आप उड़ा दीजिएगा, फूक दीजिएगा सीधे सीधे। ये देखिए जीरो बाय जीरो का फॉर्म है, तो एल हॉस्पिटल रूल लगा दीजिएगा, ऊपर का डिफरेंशिएशन कर दीजिए, फोर एक्स क्यू हो जाएगा, नीचे का डिफरेंशिएशन वन हो गया, जीरो बाय जीरो से फ्री हो गया, एक्स बराबर तीन डाल दीजिए, तीन का क्यू सत्ताईस, सत्ताईस को चार से गुना करिए इक्यासी, सत्ताईस को चार से गुना करिए तो ही होगा, हाँ नहीं, सत्ताईस गुने चार, चार सत्ते अट्ठाईस, चार दूनी आठ दो दस, एक सौ आठ, सत्ताईस चौके एक सौ आठ है। तो भाई ऐसा कहीं तो मिल नहीं रहा है, कहीं नहीं मिल रहा है। चार एक्स क्यू सही है ना, एक्स जगह तीन डाल दें तो सत्ताईस का सत्ताईस गुने चार, एक सौ आठ कहीं नहीं है, उपयुक्त में से कोई नहीं। आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अगले। आइए इस क्वेश्चन को देखिए, क्या है ये क्वाड्रेटिक का इक्वेशन है, सॉरी क्वाड्रेटिक क्वेश्चन है। तो यहां पे alpha to the power five plus beta to the power five का फॉर्मूला पूछ रहा है। जब भी आपको ऑड पावर के साथ ऐसा लिखा मिले तो इसका फॉर्मूला लिखना बड़ी आसान है, अल्फा प्लस बीटा लिख दीजिए।
इससे एक कम पावर चार। अब अल्टरनेट साइन चेंज करिए, अगला लिखाएगा माइनस अल्फा क्यू बीटा, फिर अल्फा का पावर घटता जाएगा, बीटा बढ़ता जाएगा, देखिए बढ़ता जा रहा है, फिर अल्फा बीटा क्यू लिखाएगा, लास्ट में बीटा टू the power four हो गया। अब यहां पर जो जो वैल्यू हमको जरूरी है वो पहले लिख लेते हैं। चलिए alpha plus beta minus B by A लिखिएगा तो माइनस बी बाय ए तो दो लिखा जाएगा, अल्फा इंटू बीटा लिखिएगा तो सी बाय ए तो चार लिखा गया केवल। अगर इसको आप होल स्क्वायर कर देते हैं, दो स्क्वायर ऐसे, alpha square plus beta square plus two alpha beta, है ना, तो इधर चार हो गया, माइनस टू अल्फा बीटा घटा दीजिए आठ, तो ये लिखाया माइनस चार। ये आपको alpha square plus beta square का वैल्यू निकल गया। फिर अल्फ इसका भी होल स्क्वायर कर दीजिए तो alpha four plus beta four लिखाएगा, ये इसका होल स्क्वायर हो जाएगा तो माइनस चार का स्क्वायर सोलह minus two alpha square beta square हो जाएगा तो चार का स्क्वायर सोलह, तो देखिए सोलह में से बत्तीस गया, माइनस सोलह निकल गया, ये भी वैल्यू निकल गया। अब इसी का हमको बेनिफिट उठाना है। आइए अल्फा प्लस बीटा के जगह पर आप दो लिख दीजिए, इसको और इसको देख लीजिए, इसके बदले आप माइनस सोलह लाए हैं तो हम लिख दिए। फिर गौर करिएगा इस दोनों को देखिए, माइनस अल्फा बीटा कॉमन आएगा तो अंदर बचेगा alpha square plus beta square. आप दोनों का वैल्यू निकाले हुए हैं, अल्फा बीटा चार है, alpha square plus beta square minus चार है, तो ये माइनस चार इंटू माइनस चार प्लस सोलह हो गया, तो ये सोलह हम उतार दिए। और यहाँ अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर बच गया जो कि इसका होल स्क्वायर हो जाएगा तो प्लस सोलह लिख दीजिए, ये दोनों कट गया, सोलह दूनी बत्तीस सी आपका जवाब हो गया। सामने देख लीजिए सारे बच्चे, क्लियर है आपका जवाब, सोलह दूनी बत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक त्रिभुज के शीर्षों के नियामक जीरो जीरो तीन जीरो और जीरो चार है, तो क्लियर दिख रहा है बच्चों कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है। जीरो जीरो यहां होगा, थ्री जीरो कहां होगा, इस पर होगा, और जीरो फोर कहां होगा, ये राइट एंगल ट्रायंगल बना। तो उस त्रिभुज का लंब केंद्र ऑर्थो सेंटर कहां होगा, ortho centre. Ortho centre it mean जहां परपेंडिकुलर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है। तो किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल का ऑर्थो सेंटर वहीं होता है जहां 90 डिग्री बनता है। तो 90 डिग्री it mean zero zero पर तो एक क्लिक हो गया। सीधे थ्योरी कॉन्सेप्ट याद रहना चाहिए, तुरंत बन जाएगा। अगला क्वेश्चन आइए, ये जो आपको दिख रहा है वो इस थ्योरी से रिलेटेड है। A x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero, अगर ऐसा इक्वेशन है और अगर एच स्क्वायर बराबर ए बी है और delta is not equal to zero, ये चेक जल्दी नहीं करते तो ये पैराबोला हो गया, ठीक है।
अगर एच स्क्वायर आपका ए बी से कम है तो इलिप्स है आपका, और अगर h square greater than A B है तो ये हाइपरबोला है। तो हमको तीन ही चीज की जरूरत है साहब, एच की, ए की और बी की। तो एच किसको कहते हैं? तो एक्स वाई के साथ जो गुना होता है उसको आधा कर देते हैं, यहां वन छुपा है ना, उसका आधा कर देंगे, ये एच निकल गया। ए किसको कहते हैं? तो एक्स स्क्वायर के साथ जो है उसको ए कहते हैं। बी किसको कहते हैं? तो वाई स्क्वायर के साथ जो है उसको बी कहते हैं। चलिए इसका होल स्क्वायर करिए, वन बाय फोर हो गया, ए बी करिए एक हो गया। कौन ज्यादा है कौन कम है? ये कम हो गया, तो h square less than A B कौन मिला? दीर्घवृत्त मिल गया, इलिप्स, इलिप्स मीन्स दीर्घवृत्त। ये हो गया आपका काम खत्म आसानी से। ये कॉन्सेप्ट याद रखिए, क्वेश्चन धड़ाक से बनेगा, है ना, कॉन्सेप्ट दिमाग में रहेगा, क्वेश्चन एकदम गर्दा उड़ जाएगा। आगे आइए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 20 के दो भागों का गुणनफल, 20 के दो भागों का गुणनफल इस प्रकार है कि एक भाग के घन और दूसरे भाग का गुणनफल अधिकतम हो, क्या है? सुनिए, 20 को दो हिस्सा में बांटना है और इस तरह बांटना है कि एक भाग के घन मतलब एक्स क्यू, इसको दो हिस्सा में बांट कर दिए एक्स और वाई, अब समझिए यहां, और दूसरे भाग का गुणनफल वाई, ये अधिकतम हो जाए। रियल में ये मैक्सिमम मिनिमा का क्वेश्चन है बंधु, और मेथड से बनाइएगा तो लटकते रह जाइएगा, इतना बड़ा क्वेश्चन बनेगा लंबा। तो इसको छोटा सा बनाने का तरीका सीख लीजिए, ट्रिक सीख लीजिए। एक्स का पावर कितना है तीन, वाई का पावर कितना एक, दोनों को जोड़ लिए तीन एक चार, चार से बीस को भाग दिए पांच। अब इसका पावर तीन है तो एक्स हो गया पंद्रह, वाई हो गया पांच, गुना कर दिए पांच तिया पंद्रह, पांच इकाई पांच, ऐसे तो दो हिस्सा में टूट गया ना, एक हिस्सा पंद्रह होगा दूसरा हिस्सा पांच होगा। तो अब यहां पर दोनों का गुणनफल पूछा तो पंद्रह गुने पांच पचहत्तर कहीं दिया, ये आपका जवाब हो गया, बन गया। देख रहे हैं मैक्सिमम मिनिमा का क्वेश्चन, ये नहीं कि भाई अब यहां से एक्स क्यू की जगह लिख देंगे बीस माइनस वाई का होल क्यू, चाहे वाई की जगह लिख देंगे बीस माइनस एक्स, फिर D D P upon D X, इसको पी नाम दे देंगे, D P upon D X, D two P upon D X square, D P upon D X को जीरो के बराबर, फिर उसको डबल डिफरेंशिएशन पुट करेंगे। इतना लंबा नहीं भैया, बस ऐसे। अगला क्वेश्चन में बढ़िए। अब देखिए यहां फलन log x minus x का अधिकतम मान क्या है, फलन log x minus x का अधिकतम मान क्या है। तो सबसे पहले ये फंक्शन जो आपका है log x minus x, इसका डिफरेंशिएशन कर दीजिए तो dy upon D x हो गया, ये आपका one by x minus one लिखा गया है ना। और इसको आप जीरो के बराबर करिए, सीपी जीरो क्रिटिकल पॉइंट के लिए, तो one by x minus one zero के बराबर हो जाएगा, तो एक्स बराबर एक निकल गया, एक ही पॉइंट निकला। अगर आप डबल डिफरेंशिएशन करें तो पक्का है कि ये minus one by x square आएगा। अब ये निगेटिव होना पक्का है, और जैसे ही निगेटिव होना पक्का है तो ये आपका सीपी हो गया, क्रिटिकल पॉइंट हो गया। तो ये वैल्यू आके यहां बंधु पुट कर देंगे तो लॉग वन जीरो और माइनस वन, तो माइनस वन कहीं दिया क्या, ए नंबर, काम खत्म।
चलिए समझ में आ गया होगा, आई थिंक बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले पर आइए। ये देखिए, ये जो आपका है, अगर log a और टू द बेस ए है तो ये एक होता है, तो बोला इसका डिफरेंशिएशन इसके सापेक्ष, तो ये तो एक है, तो एक का डिफरेंशिएशन जीरो और डिवाइडेड में वन बाय एक्स, तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, जीरो ही रह जाएगा। तो देखिए ये कितना आसान क्वेश्चन दे दिया, ऐसा क्वेश्चन नहीं देना चाहिए बीपीएससी का, ये जो है ना मजाक उड़ाना हो गया, ऐसे आसान आसान क्वेश्चन नहीं। आगे देखिए यहां ए और बी किसी समुच्चय एक्स के दो उपसमुच्चय हैं, तो A intersection A intersection B का डैश। बंधु ये क्वेश्चन का ऑप्शन ही सारा गलत है, और ये किताब में जिस किताब से ये क्वेश्चन उठाए हैं वो किस किताब में सॉल्यूशन भी गलत है, तो आप लोग इसको देख लीजिए कैसे सॉल्यूशन करना है। ए इंटरसेक्शन, ये डिमॉर्गन लॉ से A dash union B dash लिखाएगा। अगले लाइन में जब आप इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाइएगा, डिस्ट्रीब्यूटिव क्यों लगेगा, बाहर इंटरसेक्शन अंदर यूनियन है, यहां दोनों डिफरेंट है, तो आपको लगाना होगा A intersection A dash union A intersection B dash. अब ये ए इंटरसेक्शन ए डैश आपको फाइव होता है, union A intersection B dash बच गया, तो फाइव के साथ यूनियन करने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो जवाब रह गया ए इंटरसेक्शन बी डैश, जो कि कहीं नहीं है। तो आपको ध्यान देना है, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं, ये क्लिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला, यदि पी ए, ए का घात समुच्चय है, पी ए पावर समुच्चय, घात का मतलब यहां पावर सेट, पावर सेट हिंदी में शक्ति समुच्चय भी कहीं कहीं लिखा मिलेगा, और ए एक शून्य समुच्चय है, शून्य समुच्चय जैसा कुछ होता नहीं है, शून्य समुच्चय को यहां पर आप रिक्त समुच्चय समझ सकते हैं, नल सेट समझ सकते हैं। तो ए आपको फाई दे दिया, इसका मतलब ए में सदस्यों की संख्या जीरो है। तब आपको पूछ दिया कि इसका वैल्यू क्या होगा, तो देखिए भाई यहां पर पी कितना है, पी कितना बार है, एक दो तीन चार, तो दो को चार बार ऐसे लिख दीजिए ऐसे, और तब ए में जितना एलिमेंट है वो लास्ट वाले के माथे पर डाल दीजिए, यहां जीरो है तो डाल दीजिए। अब इसका वैल्यू बताइए, एक, दो पर पावर एक दो हो गया, फिर दो पर पावर दो ये चार हो गया, इट मीन्स दो पर पावर चार आया और ये सोलह आ गया। कहीं दिया ऑप्शन में सोलह नहीं दिया, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, ई आपका आंसर हो गया, देख लीजिए ये। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। अगर इसे देखें आप तो सेट थ्योरी का ये भी क्वेश्चन है, आपको यहां बोल रहा है एक्स रियल नंबर है और थोड़ा सा नंबर लाइन पे बस खेला कर दीजिए और कुछ नहीं, यही मैदान पर खेल खेलना है। तो माइनस नाइन यहां दे दिया, और चार लेके दे दिया तो हम यहां लिख दिए। फिर इसमें क्या बोला, माइनस तेरह स्वाभाविक है कि इससे पहले होगा, लेकिन एक ध्यान दीजिएगा कि माइनस नाइन में क्लोज इंटरवल लगेगा, यहां डार्क कर दीजिएगा, और चार आपका होल रहेगा, ओपन इंटरवल रहेगा, उसको शामिल नहीं कर रहे हैं। फिर माइनस तेरह को छोड़ना पड़ेगा, लेकिन पांच को शामिल करना पड़ेगा, डार्क है। फिर सी में दिया आपको माइनस सात, तो माइनस सात स्वाभाविक है कि यहां होगा, इसके इधर होगा माइनस सात, ये डार्क लेना पड़ेगा क्योंकि क्लोज लगा हुआ है, और आठ में भी क्लोज लगा है तो आठ आगे कर दिए। तो ध्यान दीजिएगा पहला कहां से कहां तक था, माइनस नौ से चार ये हो गया, और सॉरी ये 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 यहां से ये हो गया माइनस नौ से चार, ये आपका नाम ए है। अब देखिए बी कहां से कहां था, माइनस तेरह से पांच यहां तक है, और सी कहां से दिया, माइनस सात से, माइनस सात से आठ तक, ऐसा दे दिया। चलिए अब सब में कॉमन अगर ढूंढेंगे, सब में कॉमन तो क्या मिलेगा, देखिए ये इतना हिस्सा सबके पास है, इतना हिस्सा सबके पास, मतलब माइनस सात तो रहेगा ही, और इंटरसेक्शन चार करेंगे तो इसमें कॉमन नहीं है, बाकी दो में है तो नहीं लेंगे, तो यहां पर चार ओपन इंटरवल, माइनस सात क्लोज इंटरवल। अब क्वेश्चन पूछा कि माइनस सात A intersection B intersection C में है कि नहीं है। माइनस नौ तो फेल कर गया तो बी सही हो गया, माइनस सात इसमें है, देखिए क्लोज लगा है, इसका मतलब है उसी में है, बात समझे, माइनस सात को लेकर के आगे बढ़ा है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। तो बच्चों आपको ये रिजल्ट याद रखना होगा, अंडर रूट आयोटा का वैल्यू होता है plus minus one by root two one plus iota, और अंडर रूट माइनस आयोटा का होता है plus minus one by root two one minus iota. तो ये जो क्वेश्चन है बड़ी आसान है, दोनों को जोड़ दिया जाएगा तो जोड़ने के बाद प्लस माइनस रूट टू आएगा, तो एक ऑप्शन रूट टू मिला और कोई नहीं मिला, तो आपका जवाब क्या है समझ में आ गया, रूट टू आपका जवाब हो गया। इजी है। अगले क्वेश्चन के तरफ हम बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ बढ़िए तेजी से। उनतीसवें नंबर क्वेश्चन पे जब हम आए हैं तो बच्चों यहां गलती लिखा गया है, ये उन्नीस नहीं होगा नौ होगा। It means नौ पर पावर एक बटा तीन प्लस एक बटा नौ प्लस एक बटा सत्ताईस ऐसा जाएगा बढ़ते बढ़ते इन्फिनिटी तक। तो ये आपको देखिए इनफाइनाइट ज्योमेट्रिक सीरीज है और इसका सम का formula A by one minus R होता है। तो ए के जगह पर वन बाय थ्री और डिवाइड वन माइनस और कॉमन रेशियो भी वन बाय थ्री है, तो ये सॉल्व होके नौ पर power one by three into ये पलट जाएगा थ्री बाय टू आ जाएगा, ये कैंसिल हो गया। नौ को आप थ्री का स्क्वायर लिख दीजिए, पावर वन बाय टू है, टू टू कट गया, थ्री बच गया। बी नंबर ऑप्शन आपके सामने है, देख लीजिए बी नंबर। आसान क्वेश्चन है ये सब, बस कैलकुलेशन है, दो मिनट का काम होता है, एकदम उड़ा देना है जी ऐसे ऐसे क्वेश्चन को। आगे देखिए नेक्स्ट।
ये तो भाई अंडरस्टूड है, एनसीईआरटी का फेमस क्वेश्चन ए जवाब हो जाएगा सीधे सीधे। करना क्या है, ऐसा क्वेश्चन बनाने के लिए रूट में टेन है तो टेन का डिफरेंशिएशन लाने का व्यवस्था लगाएंगे। तो यहां पर साइन एक्स ऑलरेडी है तो नीचे में कॉस एक्स भी है और टेन का डिफरेंशिएशन होता है सेक स्क्वायर एक्स। तो सेक स्क्वायर लाने के लिए ऊपर में भी कॉस गुना कर दिए और नीचे भी गुना कर दिए, तो देखिए ये नीचे वाला ऊपर चल जाएगा। तो ये रूट टेन एक्स ऐसे ही छोड़िए, ये कॉस स्क्वायर को नीचे से ऊपर ले जाइए, सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा और ये cos by sine cot x होगा, जिसको आप नीचे में ही टेन एक्स लिख सकते हैं, और ये डी एक्स। अब आप टेन एक्स को जेड टी जो मानना है मान लीजिए, तुरंत में सॉल्व होके ये आपका आ जाएगा। इतना तो आप कर ही सकते हैं, तो इतना हम आपको हिंट दे दिए, तुरंत बना लीजिएगा इसको, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे। अगला भाई आपके लिए इतना मेहनत करते हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ दूर दूर तक शेयर कर दीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे देख सके, और हो सके तो इलेवन ट्वेल्थ का एग्जाम देने वाले जितने भी इलेवन ट्वेल्थ मैथ्स के लिए जितने भी बीपीएससी एस्पिरेंट्स हैं सबके पास ये पहुंच जाए। अगला आपका है x to the power four का गुणांक बताना है। तो देखिए इसका क्वेश्चन बनाने का तरीका ये होता है कि अगर ए यहां पर आपको ऐसे दे दिया a x to the power p plus b by x to the power q, और इस पर पावर अगर n है तो x to the power m के गुणांक के लिए, गुणांक के लिए r का मान, r का मान for the coefficient of x to the power m है ना, the value of r for the coefficient of x to the power m, apply the formula np minus m by p plus q। देख लीजिए क्या फॉर्मूला है। X to the power m के गुणांक के लिए अगर r का वैल्यू निकालना हो तो ये फॉर्मूला लगाएंगे np minus m by p plus q। बस पहचानना है कि n कौन है। तो 10 हमारा n हो गया, किसके गुणांक के लिए, तो x पर पावर m के गुणांक, x पर पावर 4, तो m आपका 4 हो गया। P कौन है, तो जो पहला टर्म है उसके x का पावर, तो यहां 1 है p आपका, P 1 हो गया। अब Q क्या हो जाएगा, तो जो नीचे वाला का है 2, और A का काम क्या करेगा 1/2, अब B का काम क्या करेगा माइनस थ्री। सारा वैल्यू हम लिख दिए हैं। कोफिशिएंट का सीधे सीधे फॉर्मूला लिख देते हैं, कोएफिशिएंट बराबर सीधे गुणांक बराबर N C R A to the power N minus R B to the power R, ये गुणांक का हो गया। तो सबसे पहले लगा दीजिए 10 इकाई 10, 10 में से 4 गया छः, बाई तीन करिएगा 2 हो जाएगा, आर 2 निकल गया। अब ये आर का वैल्यू वहां जाके फॉर्मूला में डाल दीजिए, तो दस सी टू A means one by two पर पावर आठ, अब बी मतलब माइनस तीन पर पावर दो। कैलकुलेशन कर दीजिए, दस सी टू पैंतालीस आ जाएगा, दो पर पावर आठ दो सौ छप्पन हो जाएगा और माइनस तीन का स्क्वायर आपको नौ हो गया। क्या कोई कैंसिल कटने होने वाला है? दो सौ छप्पन एक ही ऑप्शन में है। आइए गुना करिए तो नौ पच्चीस पैंतालीस पाँच, नौ चौक छत्तीस और चार चालीस हो गया, लग गया क्लिक। देख रहे हैं, अगर फॉर्मूला याद है बंधु तो क्वेश्चन गर्दा उड़ जाएगा, नहीं याद है तब काला अक्षर भैंस बराबर। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं इसमें क्या खेला है भाई, इसके सारे ऑप्शन में मुझे x कहीं नहीं दिख रहा है, मतलब ये x से फ्री है। तो चलिए हम x को भूल जाते हैं, अब बचे हुए पोर्शन का कैलकुलेशन करते हैं, वही हमारा जवाब हो जाएगा। चार छः नौ हो गया, आठ ग्यारह पंद्रह हो गया। चलिए वैल्यू निकाल लेते हैं, आठ ग्यारह पंद्रह, तो दो लिखे पंद्रह छह नब्बे में से निन्यानवे गया, माइनस नौ लिखा गया। तीन लिखे ऐसे, अब नौ अठे बहत्तर में से साठ घटाएंगे, नौ अठे बहत्तर में साठ गया, बारह हो गया। फिर यहाँ पांच लेंगे, बीच में आप लोग माइनस लेके करते हैं, हम प्लस लेके ही करते हैं, बस खाली उल्टा घटा लेते हैं। पांच लिए तो यहाँ चौवालीस में से अड़तालीस गया, माइनस चार हो गया। तो चलिए यहाँ माइनस अठारह, माइनस बीस, माइनस अड़तीस हो गया और ये प्लस छत्तीस हो गया। साहब माइनस दो कहीं दिख रहा है तो मार दीजिए क्लिक, माइनस दो, बी आपका जवाब हो गया। देख रहे हैं, चूंकि हम देखें कि जीरो से ये एक्स पर डिपेंड ही नहीं है, तो हम x बराबर जीरो मान के काम कर लिए, बड़ी आसानी से सॉल्व हो गया। मेथड मत लगाइएगा नहीं तो कल्याण हो जाएगा आपका। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है, इसका रेसिप्रोकल सॉरी इनवर्स निकालना है। व्युत्क्रम नहीं लिखना चाहिए शब्द, प्रतिलोम लिखना चाहिए। ये लिखने वाले की गलती है, ये व्युत्क्रम शब्द नहीं होना चाहिए, प्रतिलोम होना चाहिए, इनवर्स। तो देखिए कैसे हो जाएगा, व्युत्क्रम में तो खाली उलट देंगे, इसको ऊपर उसको नीचे, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर बना देंगे, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर बना देंगे, तो रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो थोड़ा हिंदी में व्युत्क्रम गलत है, प्रतिलोम होना चाहिए, इनवर्स होना चाहिए। तो यहां से x का वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा। कैसे निकालिएगा, तो y plus to the power x into y बराबर to the power x। x वाले को एक तरफ कर लीजिए, तो y ऐसे ही रहा, to the power x common हो गया, वन माइनस वाई। अगले लाइन में y के नीचे वन माइनस वाई हो जाएगा और टू दी पावर x हो गया। अगर हमको x चाहिए तो लॉग लग जाएगा इधर वाले में, log y by one minus y, और जो इधर बेस था वो यहां आ जाएगा। तो जब इनवर्स निकालना है तो चेक करिए log y by one minus y कहां होगा, y by one minus y. ओह सारा यहां पे उल्टा है, y कहीं नहीं दिख रहा है, टू दी पावर y इस तरह का कहीं व्यवस्था नहीं है, तो मामला उलझ गया है और इसमें कोई नहीं, तो उपयुक्त में से कोई नहीं। ये देख लीजिए। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
ये आपका लिमिट का क्वेश्चन है। तो भाई अगर वन रखते हैं तो जीरो बाय जीरो हो जाएगा, तो ऊपर का डिफरेंशिएशन अलग, नीचे का डिफरेंशिएशन अलग, तो कर दीजिए। ऊपर का differentiation seven x to the power six minus दस एक्स टू दी पावर कितना फोर, नीचे आइए थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस सिक्स एक्स। अब एक्स बराबर वन डालिए तो जीरो से हम जीरो बाय जीरो से फ्री हो गए, तो सात में से दस गया माइनस तीन, तीन में से छः गया माइनस तीन, भाग देके एक आया, ए नंबर आंसर हो गया। एल हॉस्पिटल रूल जिंदाबाद हो गया। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। यहां पर ये डबल डिफरेंशिएशन का मसला है वेक्टर का, तो चलिए सबसे पहले इसका D R upon D T कहते हैं, D R upon D T. तो ये डिफरेंशिएशन करने पर एक वेक्टर कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, e to the power omega t है तो omega e to the power omega t differentiation हो जाएगा। इसको करेंगे तो माइनस आ जाएगा, अब बी ई यहां भी ओमेगा आ जाएगा, e to the power minus omega t, function of function पे डिफरेंशिएशन फिर से एक बार कर देते हैं डी टी स्क्वायर, तो ये ए तो ऐसे ही हो जाएगा, फिर ओमेगा गुना हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा, e to the power omega t, अब माइनस माइनस अब प्लस बन जाएगा ये, और फिर ओमेगा स्क्वायर, अब b e to the power minus omega t हो जाएगा। दोनों में ओमेगा स्क्वायर कॉमन आ गया, जो दिख रहा है हमको ये गौर करिए तो आपको क्या हो गया यहां पर b e to the power minus omega t, ये पूरा किसके बराबर है, आर के बराबर है, तो ये ओमेगा स्क्वायर आर हो गया। अगर ये इधर आके घट गया तो जीरो आ जाएगा, तो देखिए कहीं ऑप्शन में जीरो दिया है क्या, हो गया जवाब। बड़ी आसान है, दो बार डिफरेंशिएशन करके खाली बस सॉल्व कर देना था, इजी से हो गया, वेक्टर का डिफरेंशिएशन हो गया। अब अगले क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये आइए, किसी अनुक्रम के एन में पद और एन माइनस वन में पद, it means T N और टी एन माइनस वन, इससे जो अंतर हुआ, डिफरेंस हुआ, वो एन से स्वतंत्र है। तो घट के जो टर्म आया वो स्वतंत्र है, इसमें एन कहीं मौजूद नहीं है। तो कहने का मतलब जब दो अंकों, दो पदों का डिफरेंस अगर बराबर हो, दो लगातार पदों का डिफरेंस बराबर हो एंड वो एन से स्वतंत्र हो, मतलब एन पर निर्भर नहीं करता हो, तो ये एपी का लक्षण है। The common difference of any AP is always independent from n. ये हम लोग सीधे सीधे सेंटेंस बच्चों को लिखाते हैं। तो ये आपका रिजल्ट हो गया सीधे सीधे समांतर श्रेणी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ध्यान दीजिएगा। ये f x equal to sine square x square है और यहां एफ डैश एक्स लगेगा, डिफरेंशिएशन बताना है। तो साइन स्क्वायर एक्स स्क्वायर का टू साइन एक्स स्क्वायर पहले लिखेंगे, अब फिर साइन का डिफरेंशिएशन करेंगे तो कॉस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। फंक्शन ऑफ फंक्शन पर अगर किसी बच्चे को नहीं मालूम है तो ऐसे लिखिएगा डी साइन एक्स स्क्वायर और sorry sine square x square, तो पहले साइन पर पावर है तो नीचे डी साइन एक्स स्क्वायर लिखाएगा। अब ये डी साइन एक्स स्क्वायर ऊपर जाएगा, नीचे डी एक्स स्क्वायर, फिर डी एक्स स्क्वायर ऊपर नीचे डी एक्स, तो वही यहां एक टू एक्स का भी आना जरूरी है। तो ढूंढिए कहीं मिला क्या, four x sine x square cos x square A number मिल रहा है, ए नंबर मिल रहा है, क्लिक कर दीजिए, हो गया आपका डिफरेंस। फंक्शन ऑफ फंक्शन पर लगा दीजिएगा, आसानी से आ जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, आइए। ये जो क्वेश्चन है इसमें एफ जीरो का मान निकालना है। I think ये क्वेश्चन थोड़ा सा मेरे विचार से गलती है, शायद एफ डैश जीरो होगा क्वेश्चन में, इतना आसान बात नहीं पूछेगा। अगर जीरो पूछ रहा है तो सीधे सीधे यहां जीरो डालेंगे, टेन पर power zero zero, sorry ten zero value zero हो जाएगा, ई पर पावर जीरो का वैल्यू एक हो जाएगा, और ये जीरो हो गया, तो जवाब बचा एक, कहीं ऑप्शन नहीं दिया। चलिए एक बार डिफ्रेंसिएशन करके देख लेते हैं। तो यहां अगर डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो टेन एक्स का differentiation sec square x, e to the power minus two x का minus two e to the power minus two x, ऐसे डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा पहले, एंड फिर माइनस सेवन एक्स क्यू का इक्कीस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। जहां जहां एक्स है वहां जीरो डालिए तो एफ डैश जीरो, तो सेक जीरो का वैल्यू वन हो गया, माइनस टू ई पर पावर जीरो हो जाएगा, और ये तो पक्का जीरो हो गया, तो वन माइनस टू ये माइनस वन आया जो कि बी के बराबर मिल रहा है, क्लिक कर देंगे तो देख लीजिए बड़ी आसान क्वेश्चन है, भारी क्वेश्चन नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन, प्रारंभिक मान समस्या, y dash d y upon d t समझ लीजिए, क्योंकि यहां x मौजूद नहीं है, t मौजूद है, तो dy upon D T आपको लेकर के दे दिया है t into one plus y. कहता है जिस समय t का वैल्यू जीरो होगा उस समय y का वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो चलिए इसमें dy के नीचे वन प्लस वाई आ जाएगा और t dt हो जाएगा, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे तो ये log वन प्लस वाई हो जाएगा मॉडुलस के अंदर, एंड ये t square by two plus c हो जाएगा। अब अगर y के जगह जीरो डालिए तो log वन जीरो हो गया, आपको यही मेन चीज है, और t की जगह जीरो डालिए तो जीरो प्लस सी हो गया, तो c का वैल्यू जीरो हो गया। अब आके c इसमें जीरो डाल दीजिए तो आपके पास क्या बचा, log one plus y equal to t square by two. अगर यहां से log हटेगा तो वन प्लस वाई बराबर हो जाएगा e to the power t square by two, तो e to the power t square by two अब माइनस वन, पहला नंबर ऑप्शन देख लीजिए, माइनस वन उधर चला जाएगा, ये रिजल्ट आ जाएगा। तो आपको क्लियर दिख रहा होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आइए।
ये जो आपके सामने है यह आपको dy upon d x equal to f a x plus b y plus c का फॉर्म का डिफरेंशियल इक्वेशन है। इसमें जो लीनियर होता है उसको हम जेड मान लेते हैं, तो वही फायदा उठाना है यहाँ। तो यहाँ पर देखिए x प्लस वाई दे दिया, उसको z मान लीजिए, x प्लस वाई को z मान लीजिए। तो dz upon d x बराबर लिखाएगा one plus d y upon d x. अगले लाइन में आप गौर करिए dy upon d x बराबर क्या लिखाएगा, dy upon d x बराबर dz upon d x minus one. सबसे पहले इसको एडजस्ट कर दीजिए, तो dy upon d x इधर भाग में ले आइए, इसके नीचे कोसेक स्क्वायर उधर डिवाइड में कर दिए तो माइनस साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा। dy upon d x की जगह यहां से dz upon d x, sine square x नहीं साहब, साइन स्क्वायर जेड, पूरे x प्लस वाई का नाम जेड दे दिए हैं। तो अगले लाइन में ये क्या लिखा जाएगा, यहां पर गौर करिए dz upon d x, ये वन उधर चला जाएगा तो one plus sine square, sorry एक बार देख लिया जाए, dz upon d x minus one लिखाएगा तो one minus sine square z हो गया। One minus sine square z क्या होता है, कॉस स्क्वायर जेड होता है। तो dz के नीचे कॉस स्क्वायर जेड को ला दीजिए, यहां dx कर दीजिए, ऐसे इंटीग्रेशन हो गया। अब ये देखिए टेन जेड हो गया, ये आपका x प्लस सी हो गया, z के जगह x प्लस वाई डाल दीजिए तो टेन एक्स प्लस वाई बराबर x plus c, tan x plus y, हाँ tan x plus y equal to x plus c, कहीं नहीं दिया भाई, ये y माइनस सी दे दिया तो फेल हो गया, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्लिक कर दीजिएगा। थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन, एक आध दो क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंशियल इक्वेशन का दे देता है, बढ़िया प्रैक्टिस बढ़िया से कर लीजिए। ये क्वेश्चन पे आइए, यदि A तथा B क्रमशः दो बिंदुओं A और B के स्थिति सदिश हैं तो बढ़ाई गई AB पर किसी बिंदु C का स्थिति सदिश क्या होगा, जबकि AC बराबर टू ए बी है। तो देखिए AB को बढ़ाया, किसको बढ़ाया, AB। तो मान लीजिए अगर ये A है और ये B है तो इधर भागेगा AB उधर, अगर BA कहता तो उल्टा भगाते। अब इसका A दे दिया, इसका वेक्टर B दे दिया, और ये यहां C तक चला गया, तो बोला AC बराबर टू ए बी, मतलब यहां से लेके यहां तक टू ए बी है। तो एक बात बताइए, AC बराबर टू ए बी कह दिया तो एक ए बी तो इतना दूर है ही, इसका मतलब अगला भी ए बी ही है, और जब ए बी है तो ये मध्य बिंदु हो गया, ये मिडिल पॉइंट हो गया। जब मिडिल पॉइंट का पता होता है वेक्टर और दूसरे एंड पॉइंट का अंतिम बिंदु का निकालना होता है तो बीच वाला का डबल माइनस एक छोर, बीच वाले का डबल माइनस एक छोर, तो two B minus A, two B minus A, तो ढूंढिए कहीं दिया क्या two B minus A, B number आपको सामने दिख रहा है, टू बी माइनस ए लिख दीजिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए।
दीर्घवृत्त two x square plus five y square बराबर बीस के सापेक्ष बिंदु की स्थिति। तो मैंने बताया आपको कि किसी भी कोनिक सेक्शन में, चाहे वह सर्कल हो, पैराबोला हो, इलिप्स हो, हाइपरबोला हो, किसी में भी आपको सबसे पहले कोनिक सेक्शन को ऐसे एडजस्ट कर लेना है कि सारा का सारा टर्म आपके एलएचएस में आके आरएचएस में जीरो हो जाए। तब पॉइंट का पोजीशन जानना है कि पॉइंट कर्व पर है कि कर्व के बाहर है कि कर्व के अंदर है, तो पॉइंट का कोऑर्डिनेट इसमें जाके रख देंगे। पॉइंट का कोऑर्डिनेट रखने पर अगर पॉजिटिव आ जाए तो बाहर, निगेटिव आ जाए तो अंदर, और जीरो हो जाए तो कर्व पर ही। तो चलिए डालिए ना, चार का स्क्वायर सोलह दूनी बत्तीस, और माइनस तीन का स्क्वायर नौ पच्चे पैंतालीस, और माइनस बीस। तो देख के तो पक्का लग रहा है कि जीरो से ज्यादा है, तो दीर्घवृत्त के बाहर, और निगेटिव होता भैया तो दीर्घवृत्त के अंदर। चलिए अगले क्वेश्चन, उस बृहत्तम आयताकार क्षेत्र का क्षेत्रफल क्या होगा जिसे 200 मीटर की बार से घेरा जा सकता है। इसका मतलब पेरीमीटर दे दिया साहब, पेरीमीटर 200 मीटर पेरीमीटर दे दिया। तो फॉर्मूला जानते हैं ना पेरीमीटर का, L plus B बराबर दे देंगे 200, तो L plus B 100 हो गया। अब सुन लीजिए, कोई भी अगर कितने भी पदों का योगफल दे दे और उसका गुणनफल महत्तम करने का है मैक्सिमम, तो जितने पदों का योगफल है उतना से इसको भाग दे दीजिए, वही प्रत्येक का वैल्यू हो जाएगा। तो दो पद है, दो से भाग दे दीजिए तो 50, एल भी 50 बी भी 50। तो जब एल लेंथ भी 50 है, ब्रेथ भी 50 है, तो एरिया 50 गुने 50 2500 हो जाएगा मैक्सिमम। 2500 कहीं दिया है, नहीं दिया तो उपयुक्त में से कोई नहीं। ध्यान रखिए, बड़ी आसान है मैक्सिमम मिनिमम का ये सब क्वेश्चन। नेक्स्ट आइए अगला, अगला देखिए, एक वृत्त के व्यास के सिरों के निर्देशांक नाइन एक्स थ्री है और तीन पांच है और वृत्त का केंद्र टू वाई है। तो देखिए ये सर्कल हो गया, ये आपका सर्कल, और इस इसका डायमीटर जो है, डायमीटर व्यास, ये आपको दे दिया, सेंटर बोल दिया टू कोमा वाई है, और ये पॉइंट आपका nine x, nine x comma three है और ये तीन पांच है। तो बोलिए दोनों किनारे के जोड़ का आधा बीच के बराबर होगा कि नहीं? तो नाइन एक्स प्लस थ्री बीच के डबल के बराबर कर दीजिए चार, किनारे का आधा बीच के बराबर, इसका मतलब किनारे का जोड़ बीच के डब-, डबल के बराबर कर दिए। तो नाइन एक्स बराबर कितना हो गया यहां पर एक, तो एक्स बराबर वन बाय नाइन, एक ही ऑप्शन में वन बाय नाइन दिख रहा है तो मार दीजिए दूसरा, कहिएगा सर दूसरा कहीं नहीं मिलेगा तब चेक कर लीजिए। तीन पाँच आठ का आधा चार, वाई बराबर चार मिल रहा है, क्लियर मिल रहा है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बिंदु इस प्रकार गति करता है कि इसकी बिंदुओं तीन चार माइनस दो तथा दो तीन माइनस तीन से दूरियां बराबर होती है। अगर इस तरह का question two dimensional coordinate geometry में होगा तो जवाब एक रेखा होगा, और अगर थ्री डायमेंशनल में रहेगा तो प्लेन होगा। सिंपल सा बात है कि दो बिंदुओं से दूरी, मान लीजिए अगर हम एक बिंदु यहां है और एक बिंदु यहां है, अब बीच में कोई दीवार खड़ा कर दिए, बीच में हम कोई दीवार खड़ा कर दिए, बात समझ रहे हैं, तो इसके प्रत्येक बिंदु का दूरी दोनों से बराबर होगा कि नहीं? अगर ये बिंदु यहां ऐसे बराबर होगा कि नहीं, तो ये लोकस क्या बना, लोकस बिंदु पर क्या बना, प्लेन। तो ये थ्री डी में जवाब आपको प्लेन बनेगा, और अगर टू डी होगा तो ये पॉइंट है और ये पॉइंट है, दोनों से बराबर दूरी पर यही लाइन जाएगा तो स्ट्रेट लाइन हो गया। तो टू डी में स्ट्रेट लाइन बनेगा और थ्री डी में प्लेन बनेगा। ऐसे कॉन्सेप्ट को लगा के भी आप बनाइएगा distance formula, alpha beta gamma ले लीजिएगा पॉइंट का जिसका लोकस निकालना है, और वहां से इसकी दूरी और इसकी दूरी का बराबर कर दीजिएगा, स्क्वायर करिएगा, रूट खत्म हो जाएगा, x square y square z square सब खत्म हो जाएगा, एक्स वाई जेड का लीनियर इक्वेशन मिलेगा और वो प्लेन को शो करेगा। सिंपल सा बात है, बड़ी आसान बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, आइए इसका डिफरेंशिएशन करना है तो साइन इनवर्स का पहले डिफरेंशिएशन कर लीजिए, तो क्या होता है one by under root one minus x square, तो एक्स स्क्वायर का x to the power four, अब फिर एक्स स्क्वायर का करिएगा तो टू एक्स, तो two x by under root one minus x to the power four, A number option clear दिख रहा है। तो ये आपका डिफरेंशिएशन गधा वाला दे दिया। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट, यदि समीकरण m x square plus six x plus two x minus one बराबर जीरो के मूलों का गुणनफल माइनस एक है, तो मूलों का गुणनफल का फॉर्मूला क्या होता है, alpha into beta c by a होता है। तो सी बाय ए जब लगाइएगा तो पहले एडजस्ट कर लीजिए इक्वेशन को, एम एक्स स्क्वायर और छः दो आठ एक्स लिखा जाएगा यहाँ, और ये माइनस वन अलग रहेगा। तो यहां पर आपको मूलों का गुणनफल it mean c by a minus one by m किसके बराबर दे दिया, माइनस वन के बराबर दिया, तो एम बराबर एक हो गया कि नहीं, ए नंबर आपका जवाब हो गया। पहले इक्वेशन को ठीक कर लीजिए, एक्स वाला एक जगह, बिना एक्स वाला एक जगह, ऐसे एडजस्ट करिए तो बन गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन ये देखिए, इसका हमको इंटीग्रेशन करना है, डिफरेंट इंटीग्रेशन। तो गौर करिए कि टेन इनवर्स एक्स का differentiation one by one plus x square मौजूद है, तो z बराबर आप मान लीजिए टेन इनवर्स एक्स, ठीक है, और x का वैल्यू जब जीरो डालेंगे यहां तो लिमिट जीरो ही हो जाएगा, जब वन डालेंगे तो पाई बाय फोर हो जाएगा, और टी टेन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन पूरा पूरा डी जेड से हट जाएगा तो ई पर पावर जेड डी जेड हो जाएगा। अब चलिए इसका इंटीग्रेशन कर दीजिए तो ई पर पावर जेड ही होता है, लिमिट जीरो से पाई बाय फोर लीजिएगा, अपर लिमिट ई पर power pi by four minus e to the power zero one हो गया, तो e to the power five by four minus one आपको दिख रहा है। पहला ऑप्शन आपका क्लियर है। देखिए आसान क्वेश्चन है, भारी भारी नहीं है। अगले क्वेश्चन, मैं अगले बार जब क्वेश्चन सेट करूंगा तो रियल बीपीएससी के लायक क्वेश्चन सेट करूंगा। अभी तो ये मार्केट में एक निकला हुआ बुक है, उसी का मैं क्वेश्चन बना रहा हूं और यकीन मानिए कि ये बीपीएससी के लायक क्वेश्चन नहीं है, बस सीधा सीधा बना हुआ सेट मुझे मिल गया तो आपको सॉल्व कर दे रहा हूं तेजी से। किसी समतल में बारह बिंदु है, उनमें से पांच बिंदु एक सरल रेखा में है, शेष सात बिंदु सरल रेखा में नहीं है। इन बारह बिंदुओं से बने त्रिभुजों की संख्या क्या होगी? सीधे फॉर्मूला है बारह सी थ्री टोटल पॉइंट का, अब माइनस जितना कोलिनियर है उसके वाले को घटा देंगे। बारह सी थ्री का वैल्यू बारह गुने ग्यारह गुने दस हो गया, नीचे आपको तीन का फैक्टोरियल छह हो गया। अब फाइव सी थ्री तो रटा रटाया दस होता है तो लिख दिए, छह से दो बार में कट गया दो सौ बीस हो गया, दो सौ बीस में से दस घट गया दो सौ दस हो गया। देख लीजिए सामने आपका आंसर है दो सौ दस। बहुत आसान क्वेश्चन है, सीधे फॉर्मूला लगा दिए हैं, जितना कोलिनियर होता है उसके एम सी थ्री को घटा दिया जाता है। चलिए ये tan limit x tends to alpha है, देख लीजिए limit x tends to alpha under root a plus two x minus root three x and under root three a three alpha plus x minus two root x. तो एक्स के जगह जब अल्फा रखेंगे तो ये जीरो बाय जीरो का आ रहा है, जीरो बाय जीरो का। तो मन करे तो भाई ऊपर का डिफरेंशिएशन अलग नीचे का डिफरेंशिएशन अलग करके वैल्यू पुट कर दीजिए तब भी बन जाएगा, और नहीं तो इसको आप क्या कर दीजिए जानते हैं, तरीका समझ लीजिए क्या करिएगा। रूट को भूल जाइए, रूट को भूल जाइए। तो ए प्लस टू एक्स में से थ्री एक्स गया तो ए माइनस एक्स बचा, और थ्री ए प्लस एक्स में से टू रूट एक्स है ना, टू रूट एक्स है, ओके। तो दो को अंदर लेके चले जाइए तो चार एक्स हो जाएगा, तो थ्री अल्फा प्लस एक्स में से चार एक्स घट जाएगा तो आपको क्या बच जाएगा, थ्री माइनस एक्स बच जाएगा, थ्री माइनस थ्री एक्स तो थ्री कॉमन आ जाएगा। ऊपर में आपको ए माइनस एक्स बचा है, आ, अल्फा माइनस एक्स बचा है, नीचे आपको थ्री अल्फा माइनस एक्स बचा है तो अल्फा माइनस एक्स हो गया। एंड अब क्या करना है सो सुनिए, इसको बीच में प्लस करके अल्फा पुट कर लीजिए, तो root four alpha, root four alpha अब प्लस टू रूट अल्फा, तो ये आपका आ जाएगा कितना, four alpha two root alpha हो गया, ये भी टू रूट अल्फा प्लस में है तो इसका पार्ट जाएगा ऊपर उसका पार्ट नीचे, इसका पार्ट ऊपर उसका पार्ट नीचे। तो देखिए यहां ऊपर लिख दीजिए टू रूट अल्फा, ठीक है। आ, इसको अगर आप करिएगा तो टू रूट थ्री अल्फा लिखाएगा। तो चलिए टू टू कट गया, अल्फा अल्फा कट गया, ये दोनों कट गया, तो देखिए one by three root three कहीं दिया, बी नंबर जवाब हो गया। तो थोड़ा भरबली कैलकुलेशन हम कर दिए, ठीक है। और ये सब सीखने के लिए आपको आगे चल के ऑफलाइन क्लास को ज्वाइन करिए, बड़ी आसानी से डायरेक्ट सीख जाइएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये तो सीधे सीधे फॉर्मूला है, बात समझे कि नहीं। ये प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल का क्वेश्चन है, ये एक्स रेडियस है सारा, एक्स रेडियस और ये इन रेडियस है। तो इसका सीधा सीधा फॉर्मूला होता है one by R one plus one by R two plus one by R three बराबर वन बाय are होता है। तो देखिए ये जब थ्योरी होता है और ये क्या किया, केवल वन बाय are को उठा के इस साइड कर दिया, तो जवाब क्या हो गया, जीरो। जवाब क्या हो गया, जीरो। सारा बात साबित हो जाता है, हर बात ये प्रूफ हो जाता है, सारा बात। यहां आर वन का फॉर्मूला होता है delta by S minus A, R two का delta by S minus B, R three का delta by S minus C और आर का स्मॉल are का डेल्टा बाय एस। तो बस लगा देंगे, काम चल जाएगा। अगला देखिए नेक्स्ट, त्रिभुज पी क्यू आर में sine P sine Q sine R समांतर श्रेणी में है, तो इसके क्या होंगे। तो एक चीज देखिए, एक फॉर्मूला होता है, है ना, यहां पर हमको दे दिया ऊंचाई, माध्यिकाएं, मीडियन दे दिया है, एल्टीट्यूड दे दिया है, एक का जीपी कह दिया, एक समांतर कह दिया, एक हरात्मक कह दिया। यहां थोड़ा सा त्रिभुज पी क्यू आर, ये देखिए, ये पी क्यू आर आपके सामने है, तो पी के सामने को स्मॉल पी कह देंगे, क्यू के सामने स्मॉल क्यू कह देंगे, आर के सामने स्मॉल are कर देंगे। तो भाई ये जो है ना, देखिए एल्टीट्यूड का पूछा है तो सिंपल सा बात होगा, जिसमें ये होगा उसका ये रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो एपी में ये खुद है तो उसका रेसिप्रोकल एचपी हो जाता है। हालांकि ये हम सीधे आपको डायरेक्ट बोले हैं, मेथड से कहेंगे तो हम आपको प्रूफ करके बता सकते हैं। मान लीजिए एक तरह से यहां पर अगर आपको हम साइन are का फॉर्मूला पूछ दें, साइन are, ये मान लीजिए ये आपका परपेंडिकुलर है, इसका नाम पी एम दे दिए, इसका नाम क्यू एन दे दिए, इसका नाम ऐसे करके, तो तीनों परपेंडिकुलर है 90 डिग्री इस तरह से, 90 डिग्री, यहां से कुछ और नाम दे दिए इस तरह से। तो क्या होगा कि हम एक बार साइन are का अगर फॉर्मूला लगा दें, साइन are का ये, तो बताइए पी एम के नीचे ये पी आर लिखाएगा कि नहीं, क्यू। तो पी एम बराबर क्या हो जाएगा, क्यू साइन are. एक बात जान लीजिए कि ऑब्जेक्टिव बनाने के लिए अगर आपको किसी ट्रायंगल ए बी सी में small A small B small C side को रिप्रेजेंट करता है तो उसको आप सीधे sine A sine B sine C से रिप्लेस कर सकते हैं। तो इस हिसाब से अगर हम क्यू को रिप्लेस कर दें साइन क्यू से, क्यू को रिप्लेस कर दें साइन क्यू से, और फिर यहां साइन क्यू साइन are हो जाएगा, तब साइन क्यू साइन are. अगर हम ध्यान दीजिएगा, अगर हम इसमें साइन पी से गुना कर दें, क्योंकि साइन पी दिख नहीं रहा है तो साइन पी से भाग भी कर देंगे। अब बताइए जब पीएम निकाले हैं तो क्या आया है, sine P sine Q sine R by sine P. P से परपेंडिकुलर डाले तो नीचे में साइन पी है, क्यू से परपेंडिकुलर डालेंगे तो नीचे में साइन क्यू हो जाएगा, और आर से परपेंडिकुलर डालेंगे तो नीचे में साइन आर हो जाएगा। अब गौर करिए, सबके नीचे में चला गया है ये रेसिप्रोकल में, तो जब ये एपी में है तो रेसिप्रोकल एचपी में होगा, इसीलिए टिक कर दिए। देखिए एकदम सेटिंग कर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला ले आइए। आपको यहां पर फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा, तब जाकर के आपको ये क्वेश्चन बनेगा। ये कॉट बी बाई टू और कॉट सी बाई टू का फॉर्मूला क्या होगा। एक बात देखिए, अगर टेन ए बाई टू है आपके पास तो इसका एक फॉर्मूला होता है S minus B S minus C, नीचे S into S minus A. अब क्लियर है कि अगर कॉट ए बाई टू हमको लिखना पड़ेगा, कॉट ए बाई टू, तो इसका तो उल्टा लिखना पड़ेगा ना। तो चलिए यहां पर पुट कर दीजिए कॉट ए बाई टू की जगह पर इसका उल्टा, तो एस एस माइनस ए, नीचे में S minus B S minus C. Cot B by two है तो रूट, सॉरी कॉट, ओ सॉरी उल्टा लिख दिए, ध्यान दीजिएगा यहां बी है ना, तो देखिए यहां ए है तो ए घट रहा है, बी है तो बी घटेगा, सी है तो सी घटेगा, ऐसा व्यवस्था रहेगा। तो लिखिए यहां पर एस एस माइनस बी, अब इसको छोड़ के जो बचा S minus C S minus A यहां आ गया। फिर सी है तो एस एस माइनस सी, इसको छोड़ के जो बचा S minus E S minus B ये लिख दिए। तो ध्यान दीजिए कोई कट रहा है क्या, S minus B S minus B S minus C S minus C, यहां डबल एस बचाते एक एस बाहर, डबल एस माइनस ए बचाते एक एस माइनस ए बाहर। एस बराबर क्या होता है आपको पता है, तो दो से गुना कर दीजिए ऊपर नीचे, two S by two S minus two A. अब सुन लीजिए, टू एस के जगह पर होता है A plus B plus C, A plus B plus C, तो यहां पर ऊपर में तो A plus B plus C हम लिख दिए, और टू एस के जगह ए प्लस बी और प्लस सी ऐसे लिख दिए, माइनस टू ए लिख दिए, माइनस टू ए। अब एक बात बताइएगा कि बी प्लस सी बराबर कितना है, three A, B plus C बराबर थ्री ए, तो ऊपर में B plus C three A रख देंगे तो फोर ए हो जाएगा, और नीचे B plus C three A रख देंगे तो तीन एक ए एक ए, तीन एक और एक ए, चार ए में से टू ए गया तो टू ए कट के दो आया। कहीं दिया है साहब, एक आध दो क्वेश्चन तो भैया लेंथी रहेगा ही रहेगा ना, कैलकुलेटिव रहेगा ही रहेगा, सारा क्वेश्चन तो लॉलीपॉप नहीं रहेगा ना कि गर्दा उड़ा दीजिएगा, कुछ क्वेश्चन बड़ी रहेगा ढंग का। अब ये जो क्वेश्चन है देखिए यहां साइन ए बराबर तीन बाय चार, तब बनने वाले त्रिभुजों की संख्या बताइए कितना होगा। ए आपको पांच दे दिया, बी आपको सात दे दिया और साइन ए बराबर तीन बाय चार दे दिया। तो चलिए ऐसे लिखिए, पहले ट्रायंगल बना लीजिए।
ये ए है, ये बी है, ये सी है। ए के सामने को स्मॉल ए कहते हैं, बी के सामने को स्मॉल बी कहते हैं और सी के सामने को स्मॉल सी कहते हैं। लेकिन यहां साइन ए बोला तो हम पांच के नीचे साइन ए लिखेंगे और सात के नीचे साइन बी लिखेंगे साइन फॉर्मूला से। अब एक काम करिए, ये साइन बी को उठा के ऊपर यहां ला दीजिए, और ये सात पहले से पांच नीचे ले आइए, और ये साइन ए ऊपर चला जाएगा तो तीन बाय चार नीचे लिख दीजिए। अब गौर करिए, ये इक्कीस बाय बीस आ गया, इक्कीस बाय बीस साइन बी निकला है। और देखने वाली बात है, मजे की बात है कि ये एक से ज्यादा है और साइन बी किसका औकात है कि एक से ज्यादा करा देगा, तो कहना गलत हो गया। तो भैया इसमें से कोई त्रिभुज संभव नहीं है, तो उपयुक्त में से एक त्रिभुज भी, यहाँ कोई त्रिभुज संभव ही नहीं, एक भी त्रिभुज नहीं होगा, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। बहुत आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एच मीटर ऊंची किसी मीनार का पाद दो प्रेक्षकों ए और बी के बीच सीधी रेखा में है। दो प्रेक्षकों ए और बी के बीच सीधी रेखा में है। ए और बी से देखने पर यदि मीनार के शीर्ष बिंदु के उन्नयन कोण क्रमशः ए और बी हैं, यदि ए बी डी मीटर है तो एच बाय डी बताना है क्या होगा, H by D, H by D. तो चलिए अगर ए यहां है आपका ए और बी आपको इस साइड ले लेते हैं थोड़ा सुविधा के लिए, मान लीजिए दोनों अगर एक साइड लेंगे तो मामला थोड़ा सा, और ये ए बी नहीं होगा, उन्नयन कोण अल्फा बीटा होगा, क्योंकि तो पूरे थ्योरी देखिए ऑप्शन में अल्फा बीटा है। तो ये अगर एच है तो ये आपका अल्फा एंगल है, ये आपका बीटा एंगल है, और ए बी के बीच का दूरी ये आपको लेके दे दिया ए बी बराबर डी, ए बी बराबर डी। तो चलिए अब यहां से बुद्धि लगाइए। अब ये बीचों बीच में नहीं है तो मान लीजिए ये x है तो ये आपका d माइनस एक्स होगा, ये आपका d माइनस एक्स होगा, ऐसा होगा ना। अब यहां से हमको फायदा उठाना पड़ेगा, तो कॉट अल्फा बराबर क्या लिखेंगे हम, h बाय एक्स लिखेंगे, h बाय एक्स। और कॉट बीटा अगर निकालेंगे तो h के नीचे d माइनस एक्स लिखेंगे, d माइनस एक्स ऐसा लिखेंगे। तो ध्यान दीजिएगा इसका बेनिफिट हमको क्या मिलेगा, d माइनस एक्स हो गया, वहां h बराबर यहां से x कॉट अल्फा हो जाएगा, h बराबर x कॉट अल्फा, और यहां से h बराबर हो जाएगा, h बराबर d minus x cot beta, d minus x cot beta. तो चलिए एक काम करिए, यहां से दोनों h का ही वैल्यू है तो हम लिख देते हैं यहां पर, क्वेश्चन नहीं, ये प्लस करना होगा हमको, x cot अल्फा बराबर d minus x cot beta, ये था आपका। X cot अल्फा को ऐसे ही रहने दीजिए और d cot बीटा लिख दीजिए, माइनस x cot बीटा लिख दीजिए। को x वाले को एक तरफ कर लीजिए तो cot alpha plus cot beta हो गया, एंड यहां से आपको देख लीजिए cot alpha plus cot beta हो गया और ये d cot बीटा बच गया, d cot बीटा। तो अगले लाइन में x कॉट अल्फा, या इसे समझ लीजिए cot alpha plus cot beta बराबर cot alpha plus cot beta बराबर d by x cot beta. अच्छा x तो हमको रिप्लेस करना ही है तो हटाइए ना, x से निकाल लीजिए। देख लेते हैं आगे थोड़ा बुद्धि लगा के, चूंकि फॉर्मूला जितना भी ऑप्शन है उसमें कॉट अल्फा प्लस बीटा हमको यहां दिख रहा है, तो चलिए कॉट अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला लगा लेते हैं। तो कॉट अल्फा प्लस बीटा जब लगाएंगे तो ये लिखाएगा cot alpha cot beta minus one और टोटल के नीचे cot alpha plus cot beta, cot alpha plus cot beta ऐसा लिखा जाएगा। तो अगले लाइन में ध्यान दीजिए, यहां से आप क्या कर सकते हैं, cot alpha cot beta minus one सब कुछ ठीक है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो रहा है। यहां से अगर हम d कॉट बीटा x का वैल्यू निकाल लीजिए ना, चलिए d कॉट बीटा नीचे cot alpha plus cot beta, तब क्या करिएगा सुनिए, इधर बैक में आ जाइएगा और यहां x के जगह पुट कर दीजिएगा वो d वाला जो रिजल्ट लाए हैं आप सो। तो क्या लिखा जाएगा, h बराबर x कॉट अल्फा है, h बराबर x कॉट अल्फा है, h बराबर x कॉट अल्फा। तो एक काम करिए, h को छोड़ दीजिए, x के जगह इसको उतार दीजिए, d cot alpha cot beta, d cot alpha cot beta, ये अल्फा वाला और ये वाला बीटा, और नीचे cot alpha plus cot beta यहां लिख दीजिए, ठीक है। और ये d इधर आके आपका भाग में हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा बताइए, h by d cot alpha cot beta यहां हो गया, और नीचे cot alpha plus cot beta हो गया, h बाई डी का वैल्यू। अगर आपको यहां से दिल करे कुछ और निकालने के लिए इसको चेंज कर सकते हैं आप, बात समझे कि नहीं। कॉट अल्फा प्लस बीटा का बेनिफिट उठा के वहां पर आप पुट कर सकते हैं, कॉट अल्फा प्लस कॉट बीटा का वैल्यू यहां से निकाल दीजिए तो कितना आएगा बोलिए, cot alpha plus cot beta का अगर वैल्यू निकाल दें तो कॉट अल्फा कॉट बीटा और माइनस वन के नीचे कॉट अल्फा प्लस बीटा, बस इसको वहां जाके रख देना है। देख लीजिए वहां पर तो पलट जाएगा और ये चीज वहां पर आ जाएगा। तो देख लीजिए क्या हो जाएगा, कॉट अल्फा प्लस बीटा ऊपर चल जाएगा, कॉट अल्फा कॉट बीटा नीचे आ जाएगा। चेक करिए कहाँ था ऑप्शन, पीछे पीछे आ जाइए। कॉट अल्फा प्लस बीटा ऊपर हो जाएगा, cot alpha cot beta minus one, B number मिल रहा है तो टिक कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट नंबर पे आइए, अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन, यदि किसी त्रिभुज के शीर्ष one minus three four minus three minus nine के है तथा इसका क्षेत्रफल पंद्रह वर्ग इकाई है तो के का मान, कुछ नहीं करना है, एरिया ऑफ ट्रायंगल को मॉडुलस के अंदर ले लेना है और के का मान यहां से निकाल लेना है, पंद्रह के बराबर कर देना है। तो वन बाय टू और यहां पर ऐसे लिखेंगे one minus three x one y one one, फिर यहां x two y two one, और फिर यहां फिर क्या लिखिएगा x three y three one, इतना बराबर पंद्रह लिख दीजिए। अब कैलकुलेशन कर दीजिए, इसका डिटर्मिनेंट सॉल्व कर दीजिए। वन लिखिएगा minus three minus three minus के लिखिएगा, फिर माइनस थ्री उतार दीजिए, माइनस नाइन और माइनस चार माइनस तेरह हो जाएगा। फिर ये वन लिख दीजिए यहां, है ना, एक मिनट रुक जाइएगा, यहां हम गलती कर दिए क्या, माइनस तीन लिखें तो चार, हाँ ठीक है, माइनस नौ माइनस चार ठीक है। फिर एक लिख देंगे यहां तो फोर के, फोर के अब प्लस ट्वेंटी से फोर के माइनस ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, बराबर पंद्रह दूनी तीस कर दीजिए, पंद्रह दूनी तीस, दो उधर चला गया। इसमें से आप लोगों से के का वैल्यू निकल जाएगा, निकाल के देखिएगा, जो मिलेगा टिक कर दीजिएगा। हम कैलकुलेशन कर दिए हैं आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला, ये भी थ्योरी पर है, आपको बड़ी आसान है। यहां ये स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन दे दिया, four x minus five y अब प्लस आठ बराबर जीरो, ये पॉइंट आपका टू थ्री है, तो यहां से इस पर डाले गए लंब का ये जो पाद है मतलब फुट है, उसका आपको कोऑर्डिनेट पूछ दिया है, फुट का कोऑर्डिनेट। तो फुट का कोऑर्डिनेट कैसे निकालेंगे, सो देखिए यहां पर सिंपल काम है, फॉर्मूला लगाएंगे यहां। तो x माइनस टू के नीचे ये चार लिख देंगे, y माइनस थ्री के नीचे ये माइनस पांच लिख देंगे, माइनस रखेंगे, ये पॉइंट आके इसमें पुट कर देंगे, चार दूनी आठ माइनस पंद्रह प्लस आठ लिख देंगे, नीचे दोनों का स्क्वायर करके जोड़ देंगे, सोलह प्लस पच्चीस। अब कैलकुलेशन करके x और y का मान निकाल दीजिए, आंसर हो जाएगा पंद्रह अथी आठ आठ सोलह में से पंद्रह गया एक हो गया है ना, तो भाई सोलह में से पंद्रह एक, तो माइनस एक बाय इकतालीस यहां आ रहा है, माइनस एक बाय इकतालीस।
माइनस एक बाय इकतालीस। तो चार उधर जाके गुना हो जाएगा, चार उधर जाके गुना हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस चार बाय इकतालीस, और तब ये दो जो है उधर जाके ऐड हो जाएगा, तो भाई इकतालीस दूनी बेरासी में से चार गया, अठहत्तर बाय इकतालीस होगा, लेकिन यहां पर उल्टा दे दिया है तो भाई गलत है, ठीक है, ऑप्शन उपयुक्त में से कोई नहीं। दूसरा तरीका यह है कि इस पॉइंट सबको इसमें पुट करिएगा, देखिएगा सेटिस्फाई जो करेगा तो वही आपका जवाब हो जाएगा, ऐसा कोई व्यवस्था नहीं दिख रहा है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी त्रिभुज के शीर्ष क्रमशः, बस कुछ नहीं है, देखिए यहां लेके दे दिया आपको, ये दे दिया एक एक दो, फिर ये दे दिया आपको दो तीन पांच, और ये दे दिया आपको एक पांच पांच। तो क्षेत्रफल पूछ रहा है तो कुछ नहीं करना है, ये वेक्टर निकाल देना है। तो एक में से एक गया जीरो, पांच में से एक गया चार, जे कैप लिखाएगा, आई वाला तो खत्म हो चुका, पांच में से दो गया थ्री के कैप लिखा जाएगा। फिर इसमें इसको हटाए, दो में से एक गया आई कैप, फिर तीन में से एक गया कितना हो गया दो जे कैप, और फिर पांच में से दो गया तीन के कैप। दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट करके मैग्नीट्यूड निकाल देना है, तो क्या हो जाएगा वन बाय टू लगा के, अब इसका ऐसे लिख दीजिए I cap J cap K cap, यहां लिख दीजिए जीरो चार तीन, और यहां लिख दीजिए एक दो तीन। इसका सीधे मैग्नीट्यूड भी निकाला जा सकता है, सीधे मैग्नीट्यूड डायरेक्ट भी मैग्नीट्यूड निकाला जा सकता है। क्या लिखेंगे, हाफ, पहले इस दोनों को लेंगे, चार तिया बारह में से छह गया, छह का स्क्वायर छत्तीस लिख देंगे, स्क्वायर कर करके खाली लिखना है। और तीन में से जीरो गया, तीन का स्क्वायर नौ लिख देंगे। और फिर यहाँ इसको छोड़ेंगे, दो में से चा, चार गया, गया तो माइनस चार का स्क्वायर सोलह लिख देंगे, सोलह सोलह नौ पच्चीस छत्तीस इकसठ है ना, और रूट लगा देंगे, रूट भी तो सोलह नौ पच्चीस छत्तीस इकसठ रूट इकसठ बाई दो, देख लीजिए बन गया इजी से। तो बहुत आसान है, थोड़ा ब्रेन के अंदर कैलकुलेशन। अगले के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कौन सा केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है? तो मीन मीडियन मोड ही केवल केंद्रीय प्रवृत्ति की माप होता है, सेंट्रल टेंडेंसी ऑफ मेजरमेंट होता है, मानक विचलन फेल हो जाएगा, सी ही आपका जवाब है। अगले क्वेश्चन में बढ़िए, एक समूह में तत्समक अवयव, आइडेंटिटी एलिमेंट, ग्रुप थ्योरी का क्वेश्चन है। तो किसी भी ग्रुप में सिंगल आइडेंटिटी एलिमेंट होता है, यूनि, यूनिकली एग्जिस्ट करता है, तो ए आपका जवाब हो जाएगा। ये सब थ्योरी है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है तो इसका जवाब one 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 two one three A number मिल गया। क्रॉस ऐसे हो गया कार्टेशियन प्रोडक्ट, कार्तीय गुणन। अब ये आपके पास है, यहां पर जी एक्स बराबर F X by phi X पूछा है, तो रियल में ये कुछ करना नहीं है। देखिए बोला F X by phi X, तो एक्स क्यू माइनस सत्ताईस को X square plus three x plus नौ से भाग देना है। ये एक क्यू माइनस बी क्यू पर टूट जाएगा तो ये लिखा जाएगा a minus b a square plus a b plus b square, और उस हिसाब से नीचे दिख रहा है कि ये दोनों सेम हो गया तो भाई ये कैंसिल हो गया, नंबर आठवां नंबर का क्वेश्चन हो गया, एक्स माइनस थ्री आपका जवाब हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, ये टोटल पांच एलिमेंट दे दिया और इसमें बोला समस्त आच्छादक फलनों की संख्या, it means one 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 two mapping, तो उसका सीधे होता है N P N, N P N का मतलब हो गया फैक्टोरियल एन, तो पांच एलिमेंट है तो फैक्टोरियल पांच जवाब होना चाहिए। अब फैक्टोरियल पांच कहीं नहीं है, ये महाशय से पंद्रह लिखा गया है, रियल में फैक्टोरियल पांच है, तो सी ही आपका जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, यदि हरात्मक श्रेणी का, हरात्मक श्रेणी एच एम एच पी का पांचवा पद सात है, सातवां पद पांच है, उल्टा कर दे तो उल्टा कर दे तो जब जोड़ का पूछेगा मतलब बारह का पद, बारहवां पद पूछ देगा तो क्या करिएगा, सो सुनिए, बारह पद बारहवां तो बारह ऊपर में, सॉरी दोनों का गुणनफल पैंतीस ऊपर नीचे बारह, लेकिन अगर पैंतीसवां पद पूछ दे दोनों का गुणनफल तो सीधे जवाब एक बोल देना है। ये बड़ी आसान ट्रिक है, ये सब बच्चा को हम लोग पढ़ाते हैं सीधे सीधे। यदि किसी एपी का एमवा पद वन बाय एन हो, एनवा पद वन बाय एम हो, तो उसका ए भी वन बाय एम एन होगा, डी भी वन बाय एम एन होगा, टी एम एन एक हो जाएगा, T M plus N, M plus N by M N हो जाएगा। उसी तरह अगर एच पी में टी एम बराबर एन दे दे, टी एन बराबर एम दे दे, it means M पद एन दे दे, एनवा पद एम दे दे, तो टी एम एन एक हो जाएगा और टी एम प्लस एन जो है वो M N by M plus N हो जाएगा। तो ये जवाब आपको याद रखना है तो तुरंत में काम हो जाएगा। अगला थ्योरी की तरफ बढ़ रहे हैं। ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं तो इसको बनाने का तरीका समझ लीजिए। ये देखिए दोनों के बीच दो दो का अंतर है, दो दो का। तो सबसे पहले आप क्या करिए, दो से भाग दे दीजिए और दो से गुना कर दीजिए, तो दो के नीचे एक इंटू तीन लिखाएगा, फिर दो के नीचे पांच इंटू सात लिखाएगा, दो के नीचे नौ इंटू ग्यारह लिखाएगा, इस तरह से बढ़ते चला जाएगा बंधु। तो वन बाय टू को तो ठीक है लिख दीजिए, और इसको आप लिख सकते हैं one by one minus one by three, check करिए जोड़ घटा वही हो जाएगा। फिर one by five minus one by seven लिख सकते हैं, फिर ये one by nine minus one by ग्यारह लिख सकते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये ऑड नंबर जा रहा है, और एक फॉर्मूला होता है टेन इनवर्स एक्स का, ग्रेगोरी सीरीज इसको कहते हैं। तो x minus x cube by three plus x to the power five by five minus x to the power seven by seven, ऐसे ये ग्रेगोरी सीरीज जाता है। तो उसी पर ये फिट है, एक्स का काम यहाँ वन कर रहा है तो टेन इनवर्स वन लिख देंगे, तो one by two into tan inverse one, कहीं दिया है नहीं दिया। टेन इनवर्स वन का वैल्यू पाई बाय फोर होता है तो पाई बाय फोर को गुना कर देंगे तो पाई बाय एट मिल रहा है सी। ये ग्रेगोरी सीरीज का क्वेश्चन है, बड़ी आसानी से बन गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट।
E to the power three x minus four, तो इसको आप लिख दीजिए थ्री एक्स बाय ई पर पावर फोर, चाहे इसको ई पर पावर माइनस फोर ऐसे लिख सकते हैं। E to the power x का फॉर्मूला होता है बच्चों one plus x plus x square by factorial two plus x cube by factorial three plus x four by factorial four, इस तरह से जाता है। अब गौर करिए एक्स के जगह पर थ्री एक्स वहां दे दिया है, तो लगा दीजिए वन प्लस थ्री एक्स, अगला लिखिएगा थ्री एक्स का होल स्क्वायर तो nine x square by factorial two, इस तरह से बढ़ते चल जाइएगा। ये लिखा गया ई पर पावर माइनस फोर, आपको किसका गुणांक पूछा, एक्स स्क्वायर, तो केवल एक्स स्क्वायर वाला के साथ लग लीजिए, तो नौ बाय फैक्टोरियल टू आइए e to the power minus four, जहां मिलेगा मार दीजिए, नौ बाय टू तो मिला लेकिन e to the power four है, e to the power minus four नहीं है। अगर माइनस फोर होता तो उसी को क्लिक करते। अब हम मुझे नहीं पता कि टाइपिस्ट महोदय से गलती हुआ कि सही, अगर ये लिखा हुआ है तो उपयुक्त में से कोई नहीं, और अगर पावर ई पर पावर माइनस फोर होगा तो आप वही जवाब लिख दीजिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यदि समीकरण x square plus k x plus one बराबर जीरो के मूल अल्फा और बीटा हैं तो इसका वैल्यू बताना है, अल्फा प्लस बीटा और one by alpha plus one by beta. तो सिंपल सा बात है, ये अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर लिखा जाएगा और नीचे अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा। तो अल्फा प्लस बीटा का होता है minus b by a, a one है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, माइनस के का स्क्वायर लिख देंगे, alpha into beta c by a one हो जाएगा, तो के स्क्वायर कहीं अगर दिया ए नंबर मिल गया, के स्क्वायर आपका जवाब हो गया। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ देखिए। एक्स क्यू माइनस बारह एक्स स्क्वायर प्लस उनचालीस एक्स माइनस अट्ठाईस के मूल समांतर श्रेणी में तो सार्व अंतर क्या है। तो देखिए इतने क्वेश्चन, लंबे क्वेश्चन को बनाने का सबसे पहला यह तरीका है कि इसका गुणांक एक है, इसका माइनस बारह, इसका उनचालीस, इसका अट्ठाईस। अगर जो <clears throat> अगर ये जोड़े तो जीरो हो गया। अगर सारा गुणांक जोड़ के जीरो हो जाए ना तो एक रूट तो एक निकल गया। अब एक रूट एक मिल गया। अब हमको चेक करना है कि अगर कॉमन डिफरेंस एक ले लेते हैं, कॉमन डिफरेंस एक, तो एक में एक जोड़िए तो दो हो गया। दो रखने पर क्या ये जीरो के बराबर होता है, चेक करके देखेंगे। दो का क्यू आठ, बारह चौक अड़तालीस और उनचालीस दूनी अठहत्तर माइनस अट्ठाईस, क्या ये जीरो होगा? चेक करिए तो अठहत्तर आठ छियासी हो गया और ये छिहत्तर हो गया, है ना, तो जीरो तो नहीं हुआ, फेल कर गया। तो चलिए ये ऑप्शन फेल। दो अगर ले लेंगे तो एक में दो जोड़ेंगे तीन होगा, तीन डालते हैं, तीन का क्यू कितना हो गया सत्ताईस, और यहां नौ बारह नौ एक सौ आठ, और फिर यहां उनचालीस दून को तीन से गुना करेंगे तो तीन नंबर सॉरी तीन एक्स ले रहे हैं ना, एक्स बराबर तीन अब हो रहा है मेरा, तो तीन नंबर सत्ताईस का सात बाकी दो, तीन तीन नौ दो ग्यारह माइनस अट्ठाईस। चेक करिए तो क्या जीरो होगा? नहीं होगा। सात सात चौदह, आठ आठ सोलह फेल हो रहा है, तब इसका मतलब तीन हो जाएगा। चेक करिए, तीन रखिएगा तो एक तीन चार हुआ। अब एक्स बराबर चार रखिए, चार का क्यू चौंसठ, यहां चार का स्क्वायर सोलह, सोलह को बारह से गुना करिए तो वन नाइन्टी टू, और फिर यहाँ पर सोलह सॉरी चार से गुना करिए तो चार नंबर छत्तीस के छः बाकी तीन, चार या बारह तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन, और माइनस अट्ठाईस। थोड़ा जोड़ लीजिए तो कितना होता है, माइनस वाले को प्लस वाले को, ये दो सौ बीस और ये भी दो सौ बीस, जीरो हो रहा है तो मार दीजिए टिक, क्वेश्चन बन गया। एक वैल्यू निकाल लेते हैं, बाकी ऑप्शन का बेनिफिट उठा लेते हैं। इस क्वेश्चन में मैं देख रहा हूं कि यहां होल स्क्वायर है, यहां होल स्क्वायर है, तो बीच में बिना होल स्क्वायर का कैसे हो सकता है, ऐसे रहेगा क्वेश्चन, तब सही होगा। तो अब चेक करना है कि ये गलत है कि सही है, तो ध्यान दीजिए करना क्या है। n बराबर कोई मान ले लीजिए, मान लीजिए तीन ले लेते हैं आप, तो तीन तक का कैलकुलेशन कर लीजिएगा। थ्री सी जीरो एक, थ्री सी वन का तीन का स्क्वायर नौ, थ्री सी टू तीन होगा उसका भी स्क्वायर नौ, और थ्री सी थ्री एक हो गया, आगे जाने की जरूरत नहीं है। तो नौ नौ अठारह दो बीस हुआ। अब इसमें n की जगह तीन डालने पर देखेंगे कि कहां बीस होता है, कहां बीस होता है, ये चेक करना है। तो देखिए पहला ऑप्शन आपको टू एन सी एन दिया है, तो n की जगह तीन लिए तो छह अस्सी थ्री, छह सी थ्री बच्चों बीस ही आता है, कैलकुलेशन हमको याद रहता है ये सब बात। छह सी जीरो एक होता है, छह सी वन छः होता है, छह सी टू पंद्रह होता है, छह सी थ्री बीस होता है, छह सी फोर पंद्रह होता है, फिर छह सी फाइव छः होता है और छह सी छः एक हो जाता है। तो हमको ये दस तक का ऐसे ही दिमाग में रहता है, तो इसलिए डायरेक्ट हम बोल दिए, आप टिक कर लीजिएगा, ठीक है। अगले देखिए यहां अगला जो क्वेश्चन है, कौन सा पद x से स्वतंत्र है? तो x से स्वतंत्र के लिए np by p plus q लगता है फॉर्मूला r का। तो अब यहां ये ऐसा फॉर्म में अगर है तब a x to the power p by b by x to the power q to the power n, तो संयोग से ये इसी से मिलता जुलता है, देख लीजिए। तो r का वैल्यू निकाल लीजिए, पंद्रह इकाई पंद्रह, पावर यहां पंद्रह और नीचे एक प्लस दो तीन, तो भाग दे के ये पांच आया, तो इससे एक बढ़ा के पद बोलेंगे T R plus one, it means छठा पद जो है x से स्वतंत्र रहेगा। बड़ी आसान काम है, r बराबर N P by P plus Q लगा देंगे स्वतंत्र पद के लिए। तब अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किसी निश्चित प्रश्न को प्रगति और तृप्ति द्वारा हल किए जाने की प्रायिकता क्रमशः एक बाय तीन और एक बाय दो है, तो उक्त प्रश्न को हल हो जाने की प्रायिकता, भाई क्वेश्चन कैसे सॉल्व हो जाएगा? अगर प्रगति सॉल्व कर दे और तृप्ति नहीं करे तब भी सॉल्व, तृप्ति सॉल्व कर दे प्रगति सॉल्व नहीं करे तब भी सॉल्व, और दोनों ही सॉल्व कर दे तब भी सॉल्व। तो चलिए पहला बार प्रगति के द्वारा सॉल्व करवा देते हैं, तो वन बाय थ्री, और तृप्ति को फेल करवा दिए, अगला बार तृप्ति को पास करा दिए, अब प्रगति को फेल करवा दिए टू बाय थ्री, अब दोनों को पास करा दिए तो one by three into one by two. चलिए जोड़ घटाव कर लीजिए, सबका एलसीएम तो छः हो गया, एक दो तीन एक चार हो गया, कैंसिल होके टू बाय थ्री कहीं दिया है तो मार दीजिए टिक। बच्चा वाला क्वेश्चन है भैया, बड़ी आसानी से बन गया सी नंबर। बहुत मेहनत कर रहा हूं आप लोगों के लिए। तो सारे बीपीएससी एस्पिरेंट से जितने भी छात्र हैं, जितने भी साथी हैं, सब कोई मिल करके मेरे वीडियो को दूर दूर तक पहुंचाइए। इसके लिए आप लोगों का हम आभारी रहेंगे। तो थोड़ा सा आप लोगों का सपोर्ट तो हमें चाहिए ही चाहिए, तो इसे शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा रीच पहुंचाएं। मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, इकहत्तर के बाद बहत्तर क्वेश्चन के लिए। ये देखिए, ये क्वेश्चन तो आप बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? तो सबसे पहले ये जो सात है ना, उसको इसके नीचे में ला दीजिए, तो सात पर पावर जीरो कितना हो जाएगा, एक। जो आया उसको अगले वाले के माथे पर दे दीजिए, पांच पर पावर एक, तो रूट एक्स प्लस फाइव, अब रूट एक्स बचा, अब पांच पर पावर ये एक गया तो पांच हो गया। तरीका सीखे आप लोग, क्या करिएगा, ये जो जीरो है उसको सात के माथे पर डालिए तो एक आया, वो जो आया अगले बेस के माथे पर डालिए पांच आया, अब ये जो बच गया वही उसके बराबर है, पांच के बराबर। तो कौन ऑप्शन रखेंगे कि एल एच एस बराबर आर एच एस हो जाएगा? दो रखने में तो पाप लगेगा, सात का रूट ही नहीं निकलता। चार रखिए तो चार पांच नौ का तीन और चार का दो, एल एच एस बराबर R H S, B number click हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं ना। ये देखिए, इसका क्या निकालना है साहब, एडजॉइंट। एडजॉइंट कैसे निकलता है? कोई भी अगर टू बाय टू का डिटर्मिनेंट है और इसका एडजॉइंट निकालना है, एडजॉइंट, तो कुछ नहीं करते, इस दोनों को चेंज कर देते हैं, प्रिंसिपल डायगोनल के एलिमेंट को इंटरचेंज कर देते हैं और सेकेंडरी वाले को वैसे ही छोड़ के खाली निगेटिव लगा देते हैं। तो यहां पर अगर इसका पूछा तो छह यहां आएगा, एक यहां आएगा, ये माइनस पांच हो जाएगा, ये माइनस ये दो न है, दो, दो आ जाएगा यहां, और ये माइनस एक हो गया। मिलाइए ना, कहीं मिल रहा है, कहीं नहीं मिल रहा है तो मारिए छोड़िए, उपयुक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन, इसका हमको लिमिट निकालना है, तो फिर ये जीरो बाय जीरो का है, तो ऊपर का differentiation e to the power x, नीचे का डिफरेंशिएशन टू एक्स का है कि वन का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा और माइनस वन बच जाएगा। चलिए फिर ऊपर का डिफरेंशिएशन, क्योंकि जीरो बाय जीरो आ रहा है, तो ई पर पावर एक्स रह जाएगा, नीचे टू रह जाएगा। अब अगर एक्स के जगह जीरो डाल देंगे बंधु तो जवाब क्या होगा, समझते ही होंगे आप लोग, हम बस टिक मार देते हैं, हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ, पचहत्तर नंबर क्वेश्चन।
एक अर्धवृत्त जिसकी त्रिज्या दो सेंटीमीटर है के अंदर एक आयत खींचा गया है, इससे सबसे बड़े, तो सुनिए, कोई भी वृत्त के अंदर जो आयत होता है ना, उसका क्षेत्रफल मैक्सिमम तब होगा जब वो वर्ग बन जाए, it means length breadth बराबर हो जाए। तो त्रिज्या दो सेंटीमीटर है तो डायगोनल कितना हो जाएगा, चार सेंटीमीटर। और डायगोनल, वर्ग का डायगोनल क्या होता है, रूट टू ए बराबर चार, तो ए बराबर टू रूट टू हो जाएगा। तो एरिया कितना हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर कर देंगे, दो का स्क्वायर चार गुने दो आठ होना चाहिए। कहीं दिया है क्या? कहीं भी सबसे बड़े आयत का क्षेत्रफल आठ नहीं लिखा है। तो भाई यहां पर थोड़ा कहीं गड़बड़ नहीं लिख दिए, थोड़ा सा देख लो भैया, थोड़ा देख लो, कुछ कुछ गड़बड़ लग रहा है हमको, है ना। इसका वर्ग की भुजा का क्षेत्र, भुजा सॉरी वर्ग का विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, रूट टू ए। तो रूट टू ए बराबर इसके पूरे डायगोनल के बराबर तो हो जाना चाहिए, जब त्रिज्या दो सेंटीमीटर है तो दो दूनी चार, तो रूट टू, तो दो गुने दो तो रूट टू कर गया टू रूट टू, तो चार दूनी आठ, कोई नहीं है, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। अगले क्वेश्चन बढ़िए, कॉस इनवर्स एक्स का सापेक्ष साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन, जिसका डिफरेंशिएशन उसको ऊपर में और जिसके रिस्पेक्ट में उसको नीचे, तो भाग दे के तो ये माइनस वन हो गया, इसमें कुछ सोचना नहीं है। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन में आएंगे, एक फॉर्मूला होता है ये साइन पचहत्तर माइनस साइन पंद्रह बाय कॉस पचहत्तर प्लस कॉस पंद्रह, ऐसा दे दिया है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो सब जगह इस अलग अलग है, तो ऊपर sine C minus sine D लगा दीजिए, क्या होगा sine C minus sine D, तो two cos C plus D by two, पचहत्तर पंद्रह नब्बे कॉस पैंतालीस, और sine C minus D by two तो पचहत्तर पंद्रह गया, आधा कर देंगे तो तीस, नीचे भी cos C plus cos D तो टू कॉस पैंतालीस, और फिर यहां कॉस तीस लिखाएगा, ये दोनों कट गया, साइन तीस बाय कॉस तीस टेन तीस हो गया, टेन तीस का वैल्यू वन बाय रूट थ्री होता है, तो हम लिख दिए हैं, सीधे सीधे देख लीजिए। अगला क्वेश्चन आइए, यदि थीटा दूसरे चतुर्थांश में है, दूसरे चतुर्थांश का मतलब होता है सेकंड क्वाड्रेंट में है, तो सेकंड क्वाड्रेंट में है तो फिर इसका वैल्यू क्या होगा, तो ध्यान दीजिएगा सारे बच्चे, ये रूट के अंदर है, एक काम करिए, इस रूट को यहां गुना कर दीजिए, इस रूट को यहां कर दीजिए, साइन साइन कट जाएगा, ऊपर में आपको क्या बच जाएगा, टू बच जाएगा, और नीचे one minus sine square theta हो जाएगा, two by under root cos square theta हो जाएगा। अब देखिए ये रूट के अंदर एक्स स्क्वायर है, तो रूट अंडर एक्स स्क्वायर का वैल्यू एक्स होगा तब जब आपका एक्स ग्रेटर देन जीरो होता है, यही जवाब माइनस एक्स होगा यदि एक्स लेस देन जीरो है। तो cos square x square, x की जगह कौन ले लिया, कॉस थीटा, और थीटा कहाँ है, दूसरा में, तो कॉस निगेटिव होगा, निगेटिव पर स्क्वायर है तो बाहर आके माइनस में लिखाएगा, माइनस कॉस थीटा।
तो देखिए minus two sec theta, cos ऊपर जाएगा सेक थीटा, तो minus two sec theta B number आपका जवाब हो गया। अगर ये रूट का कॉन्सेप्ट आपको नहीं मालूम है, स्क्वायर रूट का कॉन्सेप्ट नहीं मालूम है, तो आप गलती पक्का कर लीजिएगा और टू सेक थीटा लिख के आइएगा, ये ध्यान रखिए। तो ये स्क्वायर रूट के कॉन्सेप्ट को ठीक से समझ लीजिएगा। आइए अगले क्वेश्चन उन्नासी नंबर पे पहुंचते हैं। ए बराबर चार, बी बराबर थ्री, कॉस ए बराबर साठ डिग्री दे दिया, तो कॉस ए का फॉर्मूला लगा दीजिए बच्चों, बी ए क्या होगा, B square plus C square minus A square by two B C. Cos साठ डिग्री वन बाई टू लिख देंगे, बी स्क्वायर की जगह पर तीन लिख देंगे, सी स्क्वायर मालूम नहीं, ए स्क्वायर जगह सोलह लिख देंगे, चार का स्क्वायर, और टू बी सी लिखेंगे तो छः दो तिया छः, और यहां पर सी रह जाएगा। तो कैलकुलेशन कर दीजिए, तो इधर लिखाएगा सिक्स सी, और यहाँ पर तीन में से ये टू सी स्क्वायर लिखाएगा, और तीन में से सोलह गया माइनस तेरह दूनी छब्बीस लिखा जाएगा, दो सब में कॉमन आ जाएगा, तो सी स्क्वायर और माइनस थ्री सी और यहाँ पर माइनस तेरह बराबर जीरो हो जाएगा। अब कौन ऐसा है, देख लीजिए, इससे मिलाइए, सी स्क्वायर माइनस तीन सी और माइनस तेरह, कहीं तो दिख नहीं रहा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, जोड़ घटाव गलत नहीं न कर लिए, चेक कर लीजिएगा आप लोग। Cos A B square plus C square minus A square by two B C लिख दिए, कॉस साठ डिग्री दे दिया तो वन बाई टू लिख दिए, बी स्क्वायर की जगह तीन का स्क्वायर, अ हा हा तब ना गलती हुआ, तीन बी का स्क्वायर तीन का स्क्वायर नौ ना लिखेंगे, नौ, अब प्लस सी स्क्वायर अब माइनस ए स्क्वायर तो सोलह, अब नीचे छः सी ठीक है, तो नौ में से सोलह गया तो कितना हुआ माइनस सात, अब माइनस सात को दो से गुना करेंगे तो माइनस चौदह, अब ये अगर दो कॉमन लेंगे तो ये माइनस सात, तो ढूंढिए यहाँ C square minus three C minus seven पहला नंबर मिल रहा है। अगला क्वेश्चन आ जाइए, अगला क्वेश्चन अस्सी नंबर हमारे टाइपिस्ट महोदय से वही क्वेश्चन रिपीट हो गया। तो इस तरह से आपका सारा क्वेश्चन हम समाप्त कर दिए। आशा करते हैं कि आप लोगों को ये बहुत ही अच्छा लगा होगा, लगेगा, एंड आप लोग इसे शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक। सबको जय हिंद, आने वाले एग्जाम के लिए सबको गुड लक, जय हिंद।